Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 17th of March 2023. तो गाइस आज है तारीख 17 March 2023 और है फ्राइडे। देखेंगे आज के The Hindu complete Newspaper को, कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे। बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है गुआम को, काफ़ी चर्चा में है, इसको अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2003 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन बात करता है वाटरफॉल विक्टोरिया के बारे में। तो वाटरफॉल विक्टोरिया कौन सी नदी से संबंधित है ये आपको बताना है। Option A Amazon river, option B Missouri river, option C Saint Lawrence river या फिर ऑप्शन डी जाम्बेजी रिवर। तो इसका सही आंसर आप सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। दोस्तों पिछले दो दिनों से बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल पब्लिश हो रहे हैं। इवन मैं बोलूं तो परसों से बहुत सारे आर्टिकल पब्लिश होना स्टार्ट हुए थे, जहां पे बोला यह जा रहा था कि क्या पीएम मोदी को नोबेल पीस प्राइज़ दिया जा सकता है आपकी बार। नोबेल पीस प्राइज़ एक बहुत इंपॉर्टेंट प्राइज़ है जिसके ऊपर अक्सर लोगों की नज़रें होती हैं कि आपकी बार ये प्राइज़ किसको दिया जाएगा। तो इसके बारे में चर्चा काफ़ी ज़्यादा हो गई, लेकिन बाद में कल शाम को ही बहुत सारे और न्यूज़ आर्टिकल पब्लिश हुए कि ये जो भी न्यूज़ निकल कर आ रही है, जो भी इंडियन मीडिया के अंदर में ये न्यूज़ घूम रही है कि पीएम मोदी को नोबेल पीस प्राइज़ अब की बार मिलेगा, ये बिल्कुल फेक न्यूज़ है। अच्छा, मामला क्या था इसको थोड़ा डिटेल से समझेंगे, थोड़ा बैकग्राउंड डेटा दूंगा आपको, थोड़ा फैक्चुअल डेटा दूंगा और एग्जामिनेशन के लिए वो पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। होता यह है, परसों से बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल कुछ इस प्रकार से पब्लिश होते हैं जहाँ पर बोला गया कि नोबेल पीस प्राइज़ 2023 वाला जो कि अब की बार दिए जाएंगे वो पीएम मोदी को दिया जा सकता है। ऐसा खुद नोबेल कमेटी के जो डिप्टी लीडर हैं उन्होंने यहाँ पर अपने बयान में बोला है। ऐसा आर्टिकल में बताया जा रहा था कि नोबेल कमेटी, क्योंकि देखो जो नोबेल पीस प्राइज़ दिया जाता है ना, इसके लिए पहले एक पूरी कमेटी तैयार होती है, वो कमेटी हमने बना रखी है और वो जो कमेटी है उसके एक डेप्यूटी लीडर होते हैं, एक मेन लीडर। तो उन लीडर ने कुछ बातें बोल दी हैं, पीएम मोदी की तारीफ़ कर दी थी। अब वो जो तारीफ़ की है ना, उसके बेसिस पर ही इंडियन मीडिया ने बहुत सारी जो न्यूज़ है वो यहाँ पर कवर की हैं।
और इन्हीं बयानों को लेकर ना आप कह सकते हो ये आर्टिकल पब्लिश होना स्टार्ट हो गए कि अब की बार ना ये प्राइज़ पीएम मोदी को ही दिया जाएगा। ऐसे बहुत आर्टिकल पब्लिश हो गए। अब होता यह है, ये डिप्टी लीडर बाद में फिर से आते हैं और एएनआई के साथ में जब इंटरव्यू करते हैं तो वहाँ पर बोल देते हैं कि देखो ऐसा तो मैंने बोला ही नहीं है, है ना, जो उन्होंने बयान दिया उससे यहाँ पर मुकर गए। अब मुकरे नहीं, देखो बात क्या हुई थी उसको यहाँ पर थोड़ा डिटेल्स समझते हैं। तो नोबेल पीस प्राइज़ के जो डेप्यूटी लीडर हैं ना, वो आपको यहाँ पर ये देखने को मिलेंगे। इनका नाम क्या है? इनका नाम है असले तोजे। तो ये इनका नाम है। अब होता क्या है कि पहले क्या बोलते हैं मैं आपको समझाता हूँ। इन्होंने ये बोला, रशिया और यूक्रेन के बीच में जो जारी जंग है इसमें भारत ने एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। आमतौर पर दुनिया में आप देखोगे तो रशिया और यूक्रेन को वॉर को लेकर ना दुनिया बढ़ चुकी है। कुछ लोग यहाँ पे रशिया के सपोर्ट में हैं और कुछ लोग यहाँ पर यूक्रेन के सपोर्ट में हैं। इस तरीके से यहाँ पर लोग बढ़ चुके हैं, आधे आधे देश यहाँ पर बढ़ चुके हैं। लेकिन भारत ने यहाँ पर अपना न्यूट्रल जो स्टांस है वो बनाए रखा है। हम दोनों देशों के साथ में यहाँ पर संपर्क कर रहे हैं। पीएम मोदी ने दोनों देशों के साथ में यहाँ पर संपर्क करने की कोशिश की है, ऐसा इन्होंने बोला। इन्होंने यहाँ पर बोला कि इस युद्ध को रोकने की भी बात इंडिया ने की है। हर बार जब भी बात हो रही है तो भारत यहाँ पर शांति के बारे में, है ना, डायलॉग के बारे में बात कर रहा है कि बैठकर बातचीत की जा सकती है। तो देश के जो प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी, इन्होंने लगातार यहाँ पर इस चीज़ को दोहराया है कि युद्ध जो है ना, इससे किसी का भला नहीं होगा, ये बात इन्होंने बोली। और ये समय यहाँ पर युद्ध करने का है भी नहीं, ठीक है। तो मतलब इन्होंने यहाँ पर काफ़ी सारी जो तारीफ़ें हैं वो इस प्रकार से की हैं और इसके बेसिस पर इन्होंने ये बोला कि बिल्कुल यहाँ पर पीएम मोदी जो है वो काबिल तारीफ़ हैं। इनकी जो यहाँ पर नीति रही है इस वॉर को लेकर, खासकर उस चीज़ को लेकर यहाँ पर ये काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करते हैं उनको। अब इसी के बेसिस पर होता क्या है, बाद में उन्होंने यहाँ पर बोल दिया कि उनमें शांति स्थापित करने की क्षमता भी है। इन्हीं दो चार चीज़ों को इंडियन मीडिया ने कोट करना स्टार्ट कर दिया। अब तोजे द्वारा इतनी ज़्यादा तारीफ़ की गई है पीएम मोदी की, जिसके बेसिस पर क्या हुआ, मीडिया ने काफ़ी सारी जो रिपोर्ट्स है वो पब्लिश होने लगी कि पीएम मोदी को इस बार यहाँ पर जो खासकर नोबेल पीस प्राइज़ है इसका दावेदार माना जा रहा है। इसमें से एक बहुत मजबूत दावेदार ये है, इन्हीं को यहाँ पर नोबेल पीस प्राइज़ दिया जा सकता है, ऐसा यहाँ पर बोला गया। मतलब इन्होंने तारीफ़ तो की थी, बिल्कुल ये सारी बातें यहाँ पर बोली थी। तो ये सब तो जब बोला ना तो इसी में से कुछ कुछ चीज़ें निकाल कर लोगों ने यहाँ पे कंफर्म करना स्टार्ट कर दिया। इंडियन मीडिया ने क्या किया, कंफर्म करना स्टार्ट कर दिया, कंफर्म खुद से करने लगे कि हाँ बिल्कुल नोबेल पीस प्राइज़ मिलेगा। अब ये न्यूज़ ट्रेंड होने लगी, आग की तरफ फैलने लगी, इंटरनेशनल लेवल तक पहुंच गई, बहुत सारे आर्टिकल पब्लिश होने लगे, इवन बहुत सारे ट्वीट्स होने लगे। ऐसे ट्वीट जिसको दो दो मिलियन लोग देख चुके थे। आप इमेजिन करो ऐसा ट्वीट जिसको 20 मिलियन लोग देख चुके थे। अब जब ये चीज़ें बहुत ज़्यादा वायरल हो गई ना, एकदम से जो ट्वीट है वो पूरी तरह से वायरल हो गया, तो उसके बाद में जो ये तोजे हैं ये निकल कर आते हैं वापस और इन्होंने यहाँ पर क्या बोला, इन्होंने बोला कि देखो जो भी ये ट्वीट है, वायरल ट्वीट मुझे दिख रहा है, दो ढाई मिलियन लोग जो देख चुके हैं ट्वीट को, उसको मैं डिसमिस करता हूँ। और उस ट्वीट को यहाँ पर उन्होंने डिसमिस किया और उन्होंने बोला कि देखो जो चीज़ें मैंने यहाँ पर बोली है ना इंडिया के अंदर में, वो मैंने डेप्यूटी लीडर की तरह बोली ही नहीं है। यानी कि पीएम मोदी की मैंने तारीफ़ की है, बिल्कुल काबिल तारीफ़ है, लेकिन आप अगर ऐसे न्यूज़ फैला दोगे कि हाँ नोबेल पीस प्राइज़ के वो दावेदार हैं, तो ऐसा नहीं है, ये बिल्कुल फेक न्यूज़ है। इन्होंने खुद यहाँ पर ये बोला है कि बिल्कुल एक फेक न्यूज़ है ये, इसके ऊपर विश्वास ना करें। और साथ ही साथ इन्होंने बोला है कि जब मैं इंडिया में था ना तो मैं एक डेप्यूटी लीडर की तरह था ही नहीं, यानी कि जो नोबेल पीस प्राइज़ की कमेटी है ना उसके डेप्यूटी लीडर हैं वैसे तो ये। तो उन्होंने बोला कि मैं जब इंडिया में था तो मैं डेप्यूटी लीडर था ही नहीं, तब मैं क्या था, तब केवल मैं जो हमारा आईसीएफ है यानी कि इंडिया सेंटर फाउंडेशन, इसके एक कह सकते हो कि डायरेक्टर बनकर आए थे, इसके डायरेक्टर थे, मैं यहाँ पर डेप्यूटी लीडर उस समय था ही नहीं, तो मैंने यहाँ पर डेप्यूटी लीडर से डेप्यूटी लीडर के पद से हटकर बात की है, ठीक है, हटकर मुझे यहाँ पर तारीफ़ करनी थी तो मैंने यहाँ पर कर दी है। जबकि इंडिया सेंटर फाउंडेशन क्या है, ये एक Delhi based not for profit organisation है, तो इसी के डायरेक्टर डायरेक्ट डायरेक्टर की तरह यहाँ पर ये थे ना, तो इन्होंने बोला कि मैं इसके डायरेक्टर की तरह आया था, ना कि मैं यहाँ पर नोबेल पीस प्राइज़ कमेटी के डेप्यूटी लीडर की तरह आया था। तो ये बात कहकर इन्होंने बोल दिया कि वो जो न्यूज़ है वो बिल्कुल फेक न्यूज़ है। और जो इंडिया सेंटर फाउंडेशन के चेयरमैन हैं विभव के उपाध्याय, उन्होंने भी यहाँ पे बोला देखो इंडियन न्यूज़ चैनल्स ने ना इन चीज़ों को थोड़ा सा मिसकोट कर दिया है, यानी कि उन्होंने बातें यहाँ पर जो बोली है ना उसको मिसकोट कर दिया गया है और मिसकोट करके ये जो न्यूज़ है वो पूरी तरह से वायरल हो चुकी है। तो ये था पूरा का पूरा मामला। ये आप देख पा रहे होंगे ये आर्टिकल जो है ये पब्लिश हुआ था, ठीक है, लाइव का आर्टिकल है, इट्स फेक. नोबल कमेटी जो मेंबर हैं उन्होंने यहाँ पर बोला है कि देखो यहाँ पर जो भी बात की गई है ना वो सब मैंने नोबल कमेटी के डेप्यूटी लीडर की तरह बोली नहीं है, मैं तो यहाँ पर ऐसे ही इंडिया की एक बॉडी है उसके डायरेक्टर की तरह यहाँ पर मेंशन किया था जो मुझे सही लगा, और इसका मतलब ये नहीं है कि हाँ नोबल पीस प्राइज़ कमेटी के मैं बिल्कुल पक्का दावेदार यहाँ पर इनको बता रहा हूँ। आई होप गाइज आपको यहाँ पर एक जो क्लैरिटी है वो इस टॉपिक को लेकर मिल चुकी होगी। काफ़ी चर्चा में था तो सोचा यहाँ पर डिस्कस किया जाए। अब मैं आपको कुछ और डिटेलिंग्स प्रोवाइड करवा रहा हूँ, प्लीज़ उसके ऊपर थोड़ा ज़्यादा फोकस करना, वो एग्जामिनेशन में आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। जब हम बात करते हैं नोबेल प्राइज़ की, तो नोबेल प्राइज़ को बनाया किसने था, किसने एस्टेब्लिश किया था, तो यहाँ पर आपको ये पिक्चर में एक व्यक्ति दिख रहे होंगे, इनका नाम है एल्फ्रेड नोबेल, ठीक है। तो एल्फ्रेड नोबेल नाम के व्यक्ति ने ही क्या किया था, इन नोबेल प्राइज़ को एस्टेब्लिश किया था। जो डायनामाइट है ना, जिसको विस्फोट वगैरह में यूज़ किया जा रहा है, तो डायनामाइट के इन्वेंटर भी हैं ये, ठीक है। तो इन्होंने यहाँ पर बोला कि देखो जो भी यहाँ पर दुनिया में शांति लाने के लिए काम करेगा, अलग अलग फील्ड्स में यहाँ पर अपना कंट्रीब्यूशन देगा, तो उसको यहाँ पर ये जो अवार्ड्स है वो दिए जाएंगे, नोबेल प्राइज़ दिया जाएगा। जो पहला अवार्ड, जो पहला नोबेल प्राइज़ दिया गया था वो 1901 में दिया गया था। कब दिया गया था? 1901 में दिया गया था, ठीक है, 1901 में पहला अवार्ड दिया गया था। अब नोबेल प्राइज़ जो है ना, ये अलग अलग कैटेगरीज में दिए जाते हैं, जैसे physics, chemistry, medicine, literature, peace, economic science, तो इन सब कैटेगरीज में यहाँ पर ये नोबेल प्राइज़ दिए जाते हैं। हम लोग अभी जो बात कर रहे हैं वो नोबेल पीस प्राइज़ की बात कर रहे हैं, एक one of the most important prize यहाँ पे ये माना जाता है। नोबेल पीस प्राइज़ का जो सारा का सारा काम है वो एक कमेटी करती है जिसका नाम है नॉर्वेजियन नोबेल कमेटी। वो यहाँ पर इन सारी चीज़ों के ऊपर डिस्कस करके डिसीजन लेने के बाद में फाइनली यहाँ पर एक व्यक्ति को ये नोबेल पीस प्राइज़ देती है। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि आपको ध्यान में रखनी है। क्या ध्यान में रखनी है? जो मैंने अभी आपको प्राइज़ की अलग अलग कैटेगरीज बताई हैं, कौन कौन सी, पहले मैं यहाँ पर थोड़ा सा लिख देता हूँ ताकि यहाँ पर बिल्कुल भी कन्फ्यूजन ना हो। फिजिक्स, केमिस्ट्री, मेडिसिन, लिटरेचर और इकोनॉमिक साइंस। ठीक है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मेडिसिन, लिटरेचर और इकोनॉमिक साइंस, ये जो आपको कैटेगरीज दिख रही है ना, इन कैटेगरीज में भी नोबेल प्राइज़ दिया जाता है। अब आप कहोगे पीस वाला कहाँ गया? हाँ, तो पीस में भी यहाँ पर दिया जाता है, जिसके बारे में अभी हम डिस्कशन कर रहे हैं। तो ये अलग अलग कैटेगरीज हैं। कितनी कैटेगरीज हो गई? छः कैटेगरीज में नोबेल प्राइज़ दिया जाता है। अब सवाल यहाँ पर क्या था कि ये जो प्राइज़ की सेरेमनी होती है ना, जो पूरा इवेंट चलता है, तो वो, वो अलग अलग होता है। यानी ये जो पांच मैंने अलग लिखे हैं और ये जो ये एक अलग लिखा है, इसके पीछे का रीज़न है। ये जो पांच लिखे हैं मैंने अलग, इसके पीछे का रीज़न यह है कि इन पांचों प्राइज़ की जो सेरेमनी होती है ना, वो स्वीडन के स्टॉकहोम में होती है। कहाँ पर? स्वीडन के अंदर जो स्टॉकहोम नाम की जगह है, वहाँ पर ये पूरा सेरेमनी चलता है, वहीं पर ये पांचों प्राइज़ दिए जाते हैं। तो आप कहोगे जो ये पीस प्राइज़ है, ये भी तो नोबेल पीस प्राइज़ है, तो क्या ये इसके साथ में नहीं दिया जाता है? देखो, उसी दिन दिया जाता है, लेकिन सेम जगह पर नहीं दिया जाता। ये जो पांच प्राइज़ हैं ये स्टॉकहोम के स्वीडन में दिए जाते हैं, लेकिन जो नोबेल पीस प्राइज़ है ये कहाँ पर दिया जाता है? ये नॉर्वे के ओस्लो नाम की जगह में दिया जाता है, नॉर्वे के ओस्लो में। ठीक है, तो सेम दिन पर इवेंट होता है, लेकिन दो अलग अलग जगह पर ये इवेंट चल रहा होता है। अब जितने भी नोबेल लॉरिएट होते हैं, यानी कि जिनको ये प्राइज़ मिलता है, उनको गोल्ड मेडल, डिप्लोमा और एक मॉनेटरी अवार्ड वगैरह दिया जाता है। सवाल यह है कि भारत के पहले कौन से इंडियन नोबेल लॉरिएट हैं, पहले व्यक्ति जिनको यहाँ पर नोबेल प्राइज़ मिला है, तो वो है रविन्द्रनाथ टैगोर जी। इनको लिटरेचर वाली कैटेगरी के लिए नोबेल प्राइज़ मिला था, 1913 में मिला था। ठीक है, फिर उसके बाद में आपसे सवाल बन सकता है, पहली आ, इंडियन महिला, इंडियन वेमेन जिनको यहाँ पे नोबेल प्राइज़ मिला था, तो वो है मदर टेरेसा जी। उनको यहाँ पर अगेन पीस के लिए प्राइज़ मिला था 1979 में। ठीक है, ये पीस वाला प्राइज़ मिला था जिसके बारे में अभी हम बात कर रहे हैं 1979 के अंदर में। तो उसको ध्यान में रखना, ये थी छोटी छोटी और बहुत इंपॉर्टेंट सी बातें। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल जो है जीएस पेपर नंबर टू पॉलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा रेलिवेंट होने वाला है और खासकर लोकेशंस वगैरह वाइज भी आपसे क्वेश्चन बन सकते हैं। देखो, देश भर में ना कई सारे राज्य ऐसे हैं जहाँ पर पानी को लेकर बहुत सारा विवाद छिड़ा हुआ है, है ना। कई सारे स्टेट्स आपको देखने को मिलेंगे और ख़ासकर वैसे स्टेट मान लो कि जहाँ पर एक नदी बह रही है, एक राज्य से निकल रही है, दूसरे राज्य से बहती हुई जाकर किसी समुद्र में जाकर गिर जाती है। तो दो राज्यों में जो नदी बह रही है ना, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर उस नदी को लेकर काफ़ी सारी कंट्रोवर्सीज देखने को मिलती हैं हमारे देश में। अलग अलग जगह पर अलग अलग नदी को लेकर कंट्रोवर्सी है और उसी कंट्रोवर्सी में एक और कंट्रोवर्सी आती है, एक और इशू नज़र आता है जो है पेनियार नदी को लेकर। कौन सी नदी? पेनियार नदी को लेकर। अब पेनियार नदी को लेकर जो मामला है ना, ये लंबे समय से फंसा पड़ा है। हुआ ये कि पिछले साल दिसंबर 2022 की बात है, सुप्रीम कोर्ट के पास में ये मामला था। सुप्रीम कोर्ट ने आगे तीन महीने का टाइम दिया था कि तीन महीने बाद क्या करेंगे, इस मामले को देखने के लिए, यानी कि जो ये पेनियार नदी का इशू है कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में, इस मामले को देखने के लिए एक inter state river water dispute tribunal बनाएंगे, एक ऐसी बॉडी बनाएंगे जो कि यहाँ पर इस मामले को देखेगी। लेकिन क्या हुआ, नहीं बनाया गया। ये जो तीन महीने का टाइम पीरियड था ये अभी लगभग ट्यूसडे में, ट्यूसडे वाला जो दिन निकला है ना, उस दिन ये टाइम पीरियड एक्सपायर हो गया है। यानी तमिलनाडु को अभी इस मामले में और ज़्यादा वेट करना पड़ेगा। इसी वजह से आप यहाँ पे हेडिंग देख पा रहे होंगे, wait continues in Tamil Nadu for centre's Pennaiyar tribunal. अब मामला क्या है थोड़ा समझना है इसको। पहले आपको थोड़ा सा नदी के बारे में जानना होगा कि पेनियार नदी एग्जैक्टली क्या है। अब पेनियार नदी की जो खासकर पिक्चर्स है ना, कोई ज़्यादा पिक्चर अच्छी मिली नहीं है, बट फिर भी मैं आपको अच्छे से समझाने की कोशिश करूँगा। स्क्रीन पर नीचे आप इस नदी के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ सकते हो और ध्यान रखना क्योंकि एग्जामिनेशन में रिवर्स को लेकर क्वेश्चन बन जाते हैं कि कहाँ से फ्लो हो रही है, कहाँ पर जाके गिर रही है, तो ये चीज़ें ध्यान में रखनी होती हैं। जब हम बात करते हैं पेनियार नदी की, तो पेनियार नदी बेसिकली एक साउथ पेनर रिवर है। इसको हम लोग दक्षिणी पिनाकिनी के नाम से भी जानते हैं कनाडा में, ठीक है। तो कन्नड़ा भाषा में यहाँ पर इसको इस नाम से ही बोला जाता है और तमिल में यहाँ पर कह सकते हो इसको पेनियार के नाम से या then पेनाई के नाम से भी हम लोग जानते हैं। अब होता यह है कि ये नदी बहुत सारे इंपॉर्टेंट शहरों से गुजरती है। इस नदी के किनारे बहुत सारे इंपॉर्टेंट शहर आते हैं जैसे बैंगलोर, होसोर, उसके बाद में तिरुवन्नमलई, कडलौर, ये सारे इंपॉर्टेंट सिटीज़ देखने को मिल जाती हैं। बोला जाता है कि तमिलनाडु के अंदर में जो सबसे बड़ी नदी है ना लेंथ वाइज, वो कावेरी है और कावेरी के बाद में जो सेकंड लार्जेस्ट रिवर है वो आपको यही देखने को मिलेगी, पेनियार नदी। तो पेनियार नदी का भी लेंथ काफ़ी बड़ा है, लगभग 497 किलोमीटर्स की ये जो नदी है वो तमिलनाडु के अंदर में देखने को मिल जाती है। अब होता यहाँ पर यह है, ये नदी काफ़ी ज़्यादा पॉल्यूटेड है, बहुत ज़्यादा इसमें प्रदूषण देखने को मिलेगा, इंडस्ट्री से सारा जो कूड़ा करकट है वो सब यहाँ पर इस नदी में जाकर गिर रहा है। अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है क्योंकि यहाँ पर ना इसी लाइन के ऊपर ये सारा का सारा आर्टिकल टिका पड़ा है। ये जो नदी है ओरिजिनेट कहाँ से होती है? ये नदी निकलती है कर्नाटका से। कर्नाटका के अंदर में जो नंदी हिल्स हैं वहाँ से, सपोज़ यहाँ पे कर्नाटका है, ये तमिलनाडु है, ठीक है। तो कर्नाटका से नंदी हिल्स से ये नदी निकल कर आई और निकल कर आने के बाद में तमिलनाडु से गुजरती हुई जाकर बे ऑफ बंगाल, क्योंकि यहाँ पर तमिलनाडु के बाद बे ऑफ बंगाल है, तो इस वाले समुद्र में बे ऑफ बंगाल के अंदर ये नदी जाकर गिर जाती है। तो कर्नाटक से निकली, तमिलनाडु से गुजरते हुए बे ऑफ बंगाल के अंदर में गिर गई। अब होता यहाँ पर यह है कि लंबे समय से पता है इशू क्या है? इशू यह है कि कर्नाटका यहाँ पे प्रोजेक्ट बना रहा है इस नदी के ऊपर, जैसा सब जगह पर होता है। अब प्रोजेक्ट बना रहा है तमिलनाडु इस प्रोजेक्ट के अगेंस्ट में। तमिलनाडु का कहना यहाँ पर यह है कि कर्नाटका पानी ऊपर ही रोक लेता है और हमारे पास आएगा नहीं, और हमारे पास अगर प्रॉपर यहाँ पर इस नदी में पानी बहेगा नहीं तो हम इन पर्टिकुलर एरियाज़ के अंदर में कैसे लोगों को यहाँ पर वाटर सप्लाई कर सकते हैं, कैसे यहाँ पर वाटर फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवा सकते हैं। तो इसी को लेकर इशू है, तमिलनाडु चाहता है इस मामले को सुलझाया जाए और कर्नाटका से बोला जाए ये पानी ना रोके।
ठीक है, तो वही यहाँ पर इशू इस पेनियार नदी को लेकर देखने को मिल रहा है। तो तमिलनाडु ने यहाँ पर यह मुद्दा पहुँचाया सुप्रीम कोर्ट के अंदर, बोला कि देखो इस मामले को सुलझाने के लिए आपको पूरा एक वाटर डिस्प्यूट ट्राइब्यूनल बनाना होगा, ठीक है, जिसको हम लोग बोलते हैं inter state water dispute tribunal. वैसे इसको बनाने के लिए एक टाइम पीरियड दिया गया था कि सुप्रीम कोर्ट ने बोला था आने वाले तीन महीने में बना देंगे, पिछले साल दिसंबर में बोला था, बट अभी वो टाइम पीरियड पूरा समाप्त हो चुका है, कोई ट्राइब्यूनल नहीं बनाया गया है। और ये जो इंतज़ार हो रहा था तमिलनाडु का कि इस मामले पर अब सुनवाई होगी, वो इंतज़ार बरकरार है। ठीक है, तो ये था मामला। लेकिन क्या इतना आर्टिकल इनफ होगा? नहीं। अभी इसमें एक और चीज़ है इंपॉर्टेंट, वो क्या है, हम बात करेंगे वाटर की, यानी कि पानी की। पानी को लेकर विवाद हमारे देश भर में काफ़ी सारी जगह पर है, काफ़ी सारे राज्यों के बीच में पानी का विवाद है। तो पानी को लेकर ना हमारा संविधान क्या बोलता है उसको थोड़ा समझते हैं। जब हम लोग बात करते हैं वाटर की ना, तो आपको पता होगा हमारे संविधान के अंदर में अलग अलग लिस्ट के बारे में मेंशन किया गया है। कौन कौन सी लिस्ट है? स्टेट लिस्ट है, यूनियन लिस्ट है, कंकरेंट लिस्ट है। स्टेट लिस्ट के अंदर जो जो टॉपिक्स आते हैं उसको लेकर हमारी राज्य सरकार कानून बनाती है। सेंट्रल लिस्ट के अंदर में जो जो टॉपिक्स आते हैं उसको लेकर हमारी केंद्र सरकार कानून बनाती है। और उस सेंटर के बाद में जो हमारी कंकरेंट लिस्ट है उसके अंदर जो जो टॉपिक्स दिए गए हैं वहाँ पर हमारी राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों मिलकर यहाँ पर कानून बनाती हैं। अब वाटर कहाँ पर है? तो वाटर स्टेट लिस्ट के अंदर में है, यानी कि स्टेट लिस्ट के राज्यों के अंडर में आता है, राज्य सरकार अपने हिसाब से यहाँ पर डिसीजंस ले सकती हैं। तो वाटर स्टेट लिस्ट के अंदर में खासकर एंट्री नंबर 17 के अंदर मेंशन किया गया है। तो जो हमारे राज्य सरकार है वो यहाँ पर लॉज वगैरह कानून वगैरह बना सकते हैं रिवर्स के मामले को लेकर। लेकिन उसके बाद जो हमारा यूनियन लिस्ट है ना, तो यूनियन लिस्ट के अंदर जो एंट्री 56 है उसकी भी यहाँ पर चर्चा की जाती है। यानी कि स्टेट लिस्ट के अंदर वाटर का मामला तो है ही, लेकिन यूनियन लिस्ट के अंदर में जो एंट्री 56 है, आपको पता है यूनियन लिस्ट कौन सी है, यानी केंद्र सरकार के अंडर में आने वाली। तो एंट्री 56 क्या करती है, ये हमारी केंद्र सरकार को पावर देती है कि हमारी केंद्र सरकार क्या कर सके, जो इंटर स्टेट रिवर और रिवर वैलीज को लेकर मुद्दा है, यानी कि दो राज्यों के बीच में कोई नदी है ना, तो उसको यहाँ पर रेगुलेट करने की पावर, उसको डेवलप करने की पावर हमारी केंद्र सरकार के पास में आ जाती है एंट्री 56 के तहत। तो एंट्री 17 और एंट्री 56 यहाँ पर वाटर के बारे में बात करता है। उसके बाद में संविधान में जो अनुच्छेद दो सौ बासठ है, यानी आर्टिकल 262, तो आर्टिकल 262 क्या बोलता है, ये यहाँ पर बोलता है कि जो पार्लियामेंट है हमारा, वो पार्लियामेंट क्या कर सकता है, जो कोई भी डिस्प्यूट होता है, मान लो कोई भी कंप्लेंट है, कोई भी डिस्प्यूट है पानी के कंट्रोल को लेकर कि अगर एक नदी दो राज्यों में बह रही है, जैसे अभी मामला यह है कर्नाटका तमिलनाडु का, तमिलनाडु यहाँ पर बोला कर्नाटका ने पानी रोक लिया, तो यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन को लेकर कोई इशू है, किसी ने पानी अपने कंट्रोल में कर लिया, कोई भी ऐसा इशू है, तो इन इशू को यहाँ पर देखने के लिए, इनके ऊपर न्याय करने के लिए जो पार्लियामेंट है वो क्या कर सकता है, वो इस डिस्प्यूट को हैंडल कर सकता है। ठीक है, ये बात आर्टिकल 262 के अंदर बोली गई है। आर्टिकल 262 के अकॉर्डिंग बात करें तो पार्लियामेंट क्या कर सकता है? तो पार्लियामेंट दो तरीके से काम कर सकता है। एक तो रिवर बोर्ड एक्ट 1956 और inter state water dispute act 1956 के तहत, 1956 के 1956 के ये दोनों एक्ट हैं, इसके तहत काम किया जा सकता है। यानी जो पहले रिवर बोर्ड 1956 है ना, यहाँ पे इसमें क्या बोला गया है, इस एक्ट में यहाँ पर बोला गया है कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है इनके पास में पावर है कि मान लो कोई मैटर निकल कर आता है इस प्रकार के डिस्प्यूट का, तो वो क्या कर सकते हैं, वो यहाँ पर एक बोर्ड बना सकते हैं इंटर स्टेट रिवर्स के लिए, यानी उस नदी के लिए, उस वैली के लिए यहाँ पर एक बोर्ड बनाया जाएगा और कहीं ना कहीं राज्य सरकारों के साथ में बातचीत करने के बाद में बोर्ड बनाया जाएगा, ऐसा यहाँ पर बोला जाता है रिवर बोर्ड के अंदर में। फिर वो बोर्ड उस मैटर को देखेगा, ठीक है। लेकिन जो इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट है ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना, क्योंकि हम अभी तक जो यूज़ करते हुए आए हैं वो यही वाला यूज़ करते हुए आए हैं। जब जब यहाँ पर पानी को लेकर किसी राज्य में विवाद हुआ है किसी दो राज्यों में, तब तब यही वाला यहाँ पर एक्ट का यूज़ किया गया है। तो यहाँ पे हमारी पार्लियामेंट ने एक और एक्ट बना रखा है जिसका नाम है inter state water dispute act. ये भी 1956 का ही एक्ट है। इस एक्ट में यहाँ पर यह बोला गया कि मान लो अगर कोई स्टेट गवर्नमेंट है, अगर कोई यहाँ पर राज्य सरकार है, वो अपने विवाद को लेकर सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में जाती है, सेंट्रल गवर्नमेंट को अप्रोच करती है और उनसे बोलती है कि सर एक ट्राइब्यूनल बना दो, जैसे कोर्ट होता है ना उसी प्रकार का एक ट्राइब्यूनल बना दो, एक बॉडी बना दो, वहाँ पर इस मुद्दे की सुनवाई की जाएगी, ठीक है। ये नदी का मुद्दा है, इसके लिए एक ट्राइब्यूनल बनाने के लिए यहाँ पर जो हमारी स्टेट गवर्नमेंट है वो केंद्र सरकार के पास में जाती है। अब वो जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट के ऊपर है, गवर्नमेंट यहाँ पर ट्राइब्यूनल बना भी सकती है, लेकिन उससे पहले वो एक बार कह सकते हो कंसल्टेशन करेगी, बातचीत करेगी खुद से, यहाँ पर मतलब आपस में बैठकर दो राज्यों की बातचीत करवा कर उस मामले को ख़त्म करने की कोशिश की जाएगी। अगर वो मामला नहीं निपटता है तो उसके बाद यहाँ पर जो ट्राइब्यूनल है वो बनाया जाएगा, ठीक है। अब जो रिवर वाटर ट्राइब्यूनल होता है ना, तो रिवर वाटर ट्राइब्यूनल के अंदर में कौन कौन लोग होते हैं ध्यान रखना, इसमें मैं आपको समझा रहा हूँ। इस ट्राइब्यूनल के अंदर में कौन कौन लोग होते हैं, एक होता है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, है ना, उसके बाद में सुप्रीम कोर्ट के एक सिटिंग जज हो गए, उसके बाद में दो अदर जजेस हो गए जो कि यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट या फिर हाई कोर्ट के हो सकते हैं। तो ये सब मिलकर यहाँ पे क्या करते हैं, रिवर वाटर ट्रिब्यूनल को बनाते हैं और फिर ये जो पूरा का पूरा यहाँ पर ट्रिब्यूनल है वो उन मैटर्स को देखता है, ठीक है। अब inter state river water disputes के बारे में हम डिस्कस कर ही चुके हैं। इंडिया के अंदर में जितने भी वाटर डिस्प्यूट्स हैं उनका जो सोल्यूशन है वो बेसिकली इसी एक्ट के माध्यम से, यानी inter state water dispute act 1956 के माध्यम से किया जाता है। इस लॉ के अकॉर्डिंग बात करें तो हमारी राज्य सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में पहुंचती है ताकि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो ट्राइब्यूनल को बना सके और इस मामले को यहाँ पर सुलझा सके। नाउ फाइनली अब समझो, एक बात समझो कि मान लो कोई डिस्प्यूट हो गया है और वो सब यहाँ पर केंद्र सरकार के पास में गए और केंद्र सरकार से बोला ट्राइब्यूनल बनाओ, सरकार ने ट्राइब्यूनल बना दिया, ट्राइब्यूनल बनाने के बाद में मामला सुलझा दिया, अपना जो भी यहाँ पर डिसीजन था वो सुना दिया, तो बताओ यहाँ पर वो राज्य सरकार डिसीजन मानेंगे या नहीं मानेंगे? बिल्कुल उनको मानना होगा, क्योंकि जो डिसीजन आएगा ट्राइब्यूनल का वो बिल्कुल फाइनल डिसीजन होगा, उन चीज़ों का यहाँ पर सुनना पड़ेगा, ठीक है। तो ये था यहाँ पर पूरा का पूरा हमारा पॉलिटी का कॉन्सेप्ट, प्लस जो हमारा करंट इशू है प्लस स्टैटिक डेटा है, दोनों को मिक्स करके हमने समझ लिया है। नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं।
ना दोस्तों अगले आर्टिकल पर बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। एक छोटा सा टारगेट है हमारा फाइव के प्लस लाइक्स का, जिसको आप अचीव करवा सकते हो। साथ ही साथ में मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education, आपको ये वाला प्रोफाइल मिलेगा जहाँ पे ग्यारह हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। नेक्स्ट आर्टिकल आपको यहाँ पर ये देखने को मिलेगा, ये हमारे काम का है नहीं। बात की जा रही है कि इंडिया के अंदर में कोविड के जो केसेस हैं वो मतलब पिछले एक दिन के अंदर में आप देखोगे तो लगभग 700 के आसपास केसेस देखने को मिले हैं। तो काफ़ी समय बाद बहुत ज़्यादा केसेस निकल कर आए कोविड के, उसको लेकर यहाँ पर एक डेटा दिया गया है। तो एग्जामिनेशन के लिए हमारे लिए काम का है नहीं। एक छोटा सा आर्टिकल आपको ये देखने को मिलेगा, ये डेफिनेटली काम का है। ये बात करता है किसके बारे में, ब्रो। ब्रो क्या है, यह है बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन। तो बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन जो है ना, इन्होंने क्या किया है, एक पास है जिसका नाम है जोजिला पास। इस जोजिला पास को अभी ओपन कर दिया है, ठीक है। जोजिला पास को यहाँ पर खोल दिया गया है। ये जोजिला पास कहाँ पर है, ये हमारे हिमालयन रेंज में है, लगभग 11,650 फीट की ऊंचाई पर। ये कह सकते हो, ये जो पास होता है क्या करता है, दो एरिया को कनेक्ट कर रहा है, है ना। जो पास होता है दो एरिया को कनेक्ट करने का काम करता है। तो ये पास भी बेसिकली एक रास्ता है, एक गेट है, एक गेटवे है। किस किस के बीच में, लद्दाख और जम्मू कश्मीर के बीच में। तो लद्दाख और जम्मू कश्मीर को कनेक्ट करने का काम करता है ये पास। ये पास पिछले कुछ समय से काफ़ी ज़्यादा बंद पड़ा था बर्फ़ की वजह से, और हर साल यहाँ पर बर्फ़ पड़ती है तो हर साल यहाँ पर ये बंद हो जाता है, है ना, इसको बंद कर दिया जाता है। लास्ट टाइम यहाँ पर इसको लंबे समय के लिए लगभग 73 डेज़ के लिए बंद किया गया था। अब सिचुएशन थोड़ी नॉर्मल हो रही है तो यहाँ पर बर्फ़ हटाकर इसको ओपन किया जा रहा है। तो अभी बी आर ओ यहाँ पर इसको ओपन कर रहा है, जिस चक्कर में ये चर्चा में है, ठीक है। जैसे मैंने बोला, ये जो पास है ये लद्दाख और जम्मू कश्मीर को कनेक्ट कर रहा है। तो बेसिकली यहाँ पर दोनों साइड से क्या किया जाता है, इस पास को यहाँ पर साफ़ किया जाता है, जो बर्फ़ जमी पड़ी है उसको यहाँ पर हटाया जाता है। सवाल यह है कि ध्यान में रखना है, बिल्कुल ध्यान में रखना है, क्योंकि आपको पता होगा सियाचिन ग्लेशियर हो गया और कई सारे पास हो गए जिसको लेकर UPSC ऑलरेडी सवाल पूछ चुका है, ठीक है। तो आपसे जोजिला पास को लेकर भी यहाँ पर सवाल बन सकता है। तो इधर आप अगर मैप देखोगे तो और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। यह है लद्दाख और इधर यहाँ पर जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है। दोनों अलग अलग यूनियन टेरिटरीज बन चुके हैं आर्टिकल 370 को अब्रोगेट करने के बाद में। उसके बाद में यहाँ पर आप देख पाओगे यह है पूरा का पूरा जोजिला पास। ये जोजिला पास क्या कर रहा है, ये लद्दाख को हमारे जम्मू कश्मीर से कनेक्ट करने का काम करता है, इसको यहाँ पर जोड़ने का काम करता है, ठीक है। तो आपसे सवाल बन सकता है जोजिला पास कहाँ पर है। उसके बाद में हिमालय रीजन में हमारा जो पूरा हिमालयन रीजन है ना, चाहे वो लद्दाख हुआ, अरुणाचल प्रदेश हुआ या और कोई सी वैली हुई, सिक्किम वाला रीजन हुआ, इस पूरे रीजन को, हिमाचल प्रदेश को देख लो, ठीक है। नीचे आपको हिमाचल प्रदेश वगैरह देखने को मिल रहा है, जो पूरा रीजन है यहाँ पर बहुत छोटे छोटे अलग अलग पास हैं और पिछले एक साल में जो भी पास न्यूज़ में रहे हैं उन पास की ये पूरी लिस्ट है। तो आप लोगों से एक रिक्वेस्ट रहेगी कि इस वाले पिक्चर को प्लीज़ अपने पास में डाउनलोड करके रखना, सवाल बन सकता है। एग्जामिनेशन में जब जाओगे ना उससे पहले यहाँ पर इन पास को पढ़कर जाना है।
ठीक है, तो जोजिला पास तो मैंने आपको बता दिया है। उसके अलावा यहाँ पर कुछ और पास है, जैसे कि बनिहाल पास आप देख पाओगे। बनिहाल पास कहाँ पर है? कश्मीर वैली में देखने को मिलेगा। हमारे हिमालयन रीजन में जितने पास हैं उसके बारे में चर्चा की जा रही है जो न्यूज़ में है। उसके बाद में बारह लचा ला पास आपको देखने को मिलेगा, ये लाहौल डिस्ट्रिक्ट में है, खासकर हिमाचल प्रदेश के अंदर में। ठीक है, फिर उसके बाद में ये है एक फोटुला पास, ठीक है, ये कहाँ पर है? लेह के अंदर में है। फिर उसके बाद में रोहतांग पास हो गया, शिपकी ला पास हो गया, जिलेप ला पास हो गया, नाथुला पास, अच्छा नाथुला पास को लेकर सवाल पहले बन चुका है। ठीक है, नाथुला पास के बाद में यहाँ पर लिपू लेक पास हुआ, खारदुंगला हुआ, तो ऐसे यहाँ पर अलग अलग पास आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। जैसे नाथुला पास है, ये यहाँ पर सिक्किम वाले रीजन में देखने को मिलेगा, सिक्किम और तिब्बत के बीच में यहाँ पर ये वाला पास देखने को मिलेगा। ठीक है, तो इस प्रकार से ये लिस्ट है पूरी। अब मैं भी रीड ही करूँगा तो उससे अच्छा यहाँ पर यह है कि आपको पीडीएफ में प्रोवाइड करवा दूंगा, टाइम क्यों वेस्ट करना। ठीक है, तो पीडीएफ से इसको रीड कर लेना। उसके बाद एक और छोटा सा आर्टिकल आपको यहाँ पर ये देखने को मिलेगा, इसको आप लोग GS paper number three defence and technology से लिंक कर पाओगे, डिफेंस एंड सिक्योरिटी से खासकर क्या बात की जा रही है। तो हमारी जो नेवी है ना, जो यूएस नेवी है, उन्होंने क्या किया है गुआम के अंदर में, गुआम आज मैंने आपको मैप में देखने के लिए बोला है, तो गुआम में इन्होंने एक एक्सरसाइज को स्टार्ट किया है जहाँ पर इंडियन नेवी भी जा रही है पार्टिसिपेट करने के लिए। तो इंडियन नेवी जो है ना, वो पी एट आई जो एयरक्राफ्ट है इंडियन नेवी का, वो यहाँ पर हिस्सा लेगा इस अभ्यास के अंदर में। तो ये एक एंटी सबमरीन वॉरफेयर एक्सरसाइज हो रही हो रही है और ये बेसिकली इस अभ्यास का तीसरा एडिशन है। कौन सा? थर्ड एडिशन है। तो इसमें यहाँ पर जो हमारी नेवी है वो भी जा रही है, इंडियन नेवी अपना पी एट आई एयरक्राफ्ट को लेकर जा रही है, हिस्सा ले रही है इसमें। उसके साथ साथ यहाँ पर कुछ और भी कंट्रीज़ जो है वो पार्टिसिपेट कर रही हैं, जैसे इंडियन नेवी के साथ साथ यहाँ पर कह सकते हो यूएस की नेवी है, यूएस की नेवी के साथ साथ यहाँ पर Japanese maritime self defence force है, फिर उसके बाद में रॉयल कैनेडियन एयरफोर्स है, रिपब्लिक ऑफ कोरिया की एयरफोर्स है। तो ये कुछ यहाँ पर फोर्सेज है जो कि आपस में पार्टिसिपेट कर रही हैं इस अभ्यास में। और ये अभ्यास कहाँ पे रखा गया है? ये अभ्यास यूएस नेवी के थ्रू कंडक्ट किया गया है गुआम के अंदर में, इस वजह से गुआम चर्चा में है। आओ मैं आपको थोड़ा सा गुआम मैप में दिखा देता हूँ। दोस्तों इस वाले पिक्चर को ध्यान से देखना, आपको बहुत अच्छे से यहाँ पर क्लैरिटी मिल जाएगी। यह ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया के ऊपर आप जाओगे इंडोनेशिया है, ईस्ट तैमोर है, और ऊपर जाओगे तो फिलीपींस भी नज़र आएगा, ठीक है। तो उसके जस्ट बराबर में यहाँ पर ये गुआम है, ठीक है, ये गुआम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। अब आप कहोगे एक मिनट, यूएस यहाँ पर इस अभ्यास को कंडक्ट कर रहा है, अमेरिका तो काफ़ी दूर है, अमेरिका तो इधर जाओगे तो आपको बहुत ज़्यादा दूरी पर मिलेगा, मतलब यहाँ पे कहाँ पे आके ये एक्सरसाइज को कंडक्ट कर रहा है, कैसे? तो मैं आपको बता दूँ, ये जो गुआम नामक ये जो पूरा टेरिटरी है ना, आइलैंड टेरिटरी, ये पूरा आइलैंड है, ये यूएस का ही है, ये यूएस की ही आइलैंड टेरिटरी है जो कि माइक्रोनेशिया में है। ये पूरा रीजन माइक्रोनेशिया कहलाता है। माइक्रोनेशिया, पॉलिनेशिया, मेलानेशिया आपने यहाँ पर पढ़ा होगा, ये अलग अलग यहाँ पर छोटे छोटे रीजन्स हैं। तो ये जो गुआम है किस में आता है? माइक्रोनेशिया वाले रीजन में आता है, और भी छोटे छोटे आइलैंड्स यहाँ पर माइक्रोनेशिया में आते हैं। बहुत छोटी सी आइलैंड टेरिटरी है ये, बेसिकली यहाँ पर यूएस की ही आइलैंड टेरिटरी है, ठीक है, ध्यान में रखना। यहाँ पर यूएस का एक बेस भी है, ठीक है, जिसका एक्सेस भारत के पास में भी है, हमने पहले डिस्कशन किया हुआ है इसके बारे में। आगे आते हैं, देन उसके बाद में आता है नेक्स्ट आर्टिकल। अगला आर्टिकल भी हमारे एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी रेलिवेंट होने वाला है और यहाँ पर आप इसको जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट से लिंक कर पाओगे। क्या बात की जा रही है? बात की जा रही है N I O T. N I O T जो एक बॉडी है जिसको हम लोग बोलते हैं national institute of ocean technology. क्या बोलते हैं? National institute of ocean technology. इन्होंने क्या बोला है? इन्होंने यहाँ पर बोला है कि हम लक्षद्वीप में तो देखो पहले से ही ना क्या कर रहे हैं, डीसैलिनेशन कर रहे हैं। अब डीसैलिनेशन क्या होता है? लक्षद्वीप बेसिकली आइलैंड आपको देखने को मिलेगा, है ना। अरेबियन सी है, अरेबियन सी से जस्ट नीचे नज़र, देखो मैं आपको बना के दिखा देता हूँ। ये हमारा इंडिया का मैप हुआ, नीचे से इधर अरेबियन सी है, पूरा का पूरा ये समुद्र है। नीचे जाओगे यहाँ पर इंडियन ओशन नज़र आएगा, ठीक है। और यहीं पर ना हमारे छोटे छोटे आइलैंड्स हैं इधर की साइड में, वही हमारे लक्षद्वीप आइलैंड्स हैं, ठीक है। लक्षद्वीप आइलैंड्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। अब जो लक्षद्वीप आइलैंड यहाँ पे नज़र आता है ना, तो ध्यान रखना यहाँ पर हम लोगों ने पहले ही डीसैलिनेशन प्लांट को बनाया हुआ है। क्या? डीसैलिनेशन प्लांट। अच्छा, डीसैलिनेशन मतलब क्या है? मतलब जो समुद्र का पानी होता है ना, उसमें नमक होता है, यानी नमकीन पानी होता है, और वो पीने लायक होता नहीं है, उसको आप पी नहीं सकते, इतना खारा पानी होता है। तो उसमें से नमक को अलग कर देना, उस पानी को पीने योग्य पानी बनाना, उसी प्रोसेस को हम लोग बोलते हैं डीसैलिनेशन। तो लक्षद्वीप में ऑलरेडी यहाँ पर डीसैलिनेशन प्लांट लगाया गया, जो कि काम करता है एक टेक्नोलॉजी के ऊपर जिसको हम लोग बोलते हैं एल टी टी डी टेक्नोलॉजी, ठीक है। तो एल टी टी टेक्नोलॉजी का मतलब क्या है? इसका मतलब यहाँ पर आपको दिखेगा लो टेम्परेचर थर्मल डीसैलिनेशन। अभी मैं आपको समझाऊंगा ये काम कैसे करता है। तो ये वाला प्लांट ऑलरेडी लक्षद्वीप में नज़र आता है, जो कि ऑलरेडी काम कर रहा है करंट समय पर, यानी आज के समय में या अभी के समय पर बात करें तो ये जो प्लांट है ना, इसकी ताकत इतनी है कि ये हर रोज़ एक लाख लीटर, ध्यान रखना, हर रोज़ एक लाख लीटर पोर्टेबल वाटर प्रोवाइड करवाता है। पोर्टेबल वाटर मतलब ऐसा पानी, यानी खारे पानी को हमने पॉट में रखने लायक पानी बना दिया है, घड़े में रखने लायक पानी बना दिया है, यानी खारा पानी जो पीने योग्य नहीं था, बट इसमें से हमने नमक को अलग किया बाय डीसैलिनेशन प्रोसेस। देन उसके बाद होता यह है वो पानी पीने लायक बन जाता है, वो ड्रिंकेबल वाटर बन जाता है। उसी प्रोसेस को डीसैलिनेशन बोलते हैं। उसके लिए पूरा प्लांट एस्टेब्लिश किया जाता है। तो लक्षद्वीप में जो ऑलरेडी प्लांट है वो एल टी टी डी टेक्नोलॉजी के ऊपर वर्क करता है। तो बात ये की जा रही है कि जो एल टी टी डी टेक्नोलॉजी है ना, ये ऐसे काम नहीं करती है, यहाँ पर डीजल जनरेटर का यूज़ करना पड़ता है। ऐसे जनरेटर जिसमें भरपूर मात्रा में डीजल लगता है। अब डीजल लगता है, बहुत धुआं होता है, बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन होता है। तो कहोगे तो क्या हो गया? अब उसी पॉल्यूशन को रोकने के बारे में चर्चा की जा रही है। ये जो एन आई ओ टी नाम की बॉडी है ना, इसका मकसद है कि लक्षद्वीप में हम एक green self power desalination plant को लगाएं, एक ऐसा प्लांट जो कि क्या करे, पॉल्यूशन को ख़त्म कर दे। हमारा टारगेट यहाँ पर यह है कि पॉल्यूशन, ये जो एमिशन है, इसको हम रोक सकें। इसलिए यहाँ पर एक नए प्लांट के लगाने की तैयारी की जा रही है। इसी में एक नई टेक्नोलॉजी यहाँ पर ऐड की जा रही है, जिस वजह से यहाँ पर ये चर्चा में है। अब इसको डिस्कस करने से पहले आपको इस आर्टिकल के जो छोटे-छोटे पार्ट्स हैं वो कवर करने होंगे। सबसे पहले एन आई ओ टी ये क्या है, पहले हम इसको जान लेते हैं, रेलिवेंट है ये।
तो यह है national institute of ocean technology. इसके बारे में फैक्चुअल डेटा है, प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। इस बॉडी को 1993 में बनाया गया था। एक ऑटोनॉमस सोसाइटी है। ये कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर में आती है? वेरी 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 इंपॉर्टेंट। कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर में आती है? तो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंडर में ये बॉडी आती है। बाकी यहाँ पर इसको एडमिनिस्टर कौन करता है, कौन चलाता है? तो इसको मैनेज किया जाता है गवर्निंग काउंसिल के थ्रू, प्लस यहाँ पर एक डायरेक्टर भी होते हैं जो कि इस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट के हेड होते हैं। उसके बाद में इसका काम क्या है? तो इस प्रकार से इंपॉर्टेंट टेक्नोलॉजीज़ को बनाना, खुद से इंडिया के अंदर में कुछ टेक्नोलॉजीज़ को बनाना जो कि समुद्र के मामले में अलग अलग प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हुए नजर आएंगे। खासकर जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन होता है ना, अब एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन क्या होता है ये आपको पता ही है, काफ़ी बार मैंने पढ़ा रखा है, हज़ारों बार पढ़ा रखा है कि मान लो कोई यहाँ पर एक आइलैंड है, उसके आसपास का जो समुद्र का हिस्सा है ना, थोड़ा बहुत समुद्र का हिस्सा उसके अंडर में भी आता है, वो उसकी खुद की वाटर वाली उसकी खुद की टेरिटोरियल वाटर होती है वो, ठीक है, उसका खुद का जुरिस्डिक्शन होता है उस पानी के ऊपर में। उसके बाद बाकी बचा हुआ पानी वो इंटरनेशनल वाटर में आता है, लेकिन कुछ हिस्सा पानी का है ना उसके ऊपर उस आइलैंड का हक भी होता है, उसको हम एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन बोलते हैं। सिंपल शब्दों में, रॉ शब्दों में मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। तो उस पर्टिकुलर एरिया में कह सकते हो कि नॉन लिविंग लिविंग रिसोर्सेज को लेकर नई नई टेक्नोलॉजीज डेवलप करने का काम है एन आई ओ टी का, ठीक है। बात क्लियर हो गई। तो एन आई ओ टी क्या है ये आपको समझ में आ गया। अब थोड़ा और डिस्कस करते हैं। सर डीसैलिनेशन क्या होता है इसको थोड़ा और क्लियर समझाओ। तो दोस्तों डीसैलिनेशन को समझने के लिए आप इस प्रकार से यहाँ पर ये पिक्चर देख सकते हो। ये क्या किया जा रहा है, समुद्र के पानी को पीने योग्य पानी बनाया जा रहा है। कैसे? ये स्टेप वन में क्या करेंगे, समुद्र का पानी लेंगे। अब समुद्र के पानी में नमक होता है, आपको पता है, है ना, खारा पानी होता है। तो समुद्र का पानी यहाँ पर लिया गया, ये समुद्र का पानी यहाँ पर इनटेक हुआ। जाने के बाद में स्टेप टू में यहाँ पर उसकी स्क्रीनिंग की जाएगी, तीन में यहाँ पर उसको फिल्टर किया जाएगा, चार में यहाँ पर क्या होगा, रिवर्स ऑस्मोसिस करेंगे। रिवर्स ऑस्मोसिस मतलब इस पानी में से जो सॉल्ट है प्लस और गंदगी है ना, वो यहाँ से इस पानी में से, समुद्र के पानी में से निकाल दिया जाएगा। अब इसमें से नमक अलग कर दिया गया, पानी को साफ़ कर दिया गया। साफ़ करने के बाद में इस वाले प्रोसेस में पाँचवें नंबर पर क्या करेंगे, उस पानी को पीने योग्य बना देंगे, यानी ड्रिंकिंग वाटर बना दिया जाएगा और आगे यहाँ पर फिर उसको सप्लाई कर दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन अभी आप कहोगे चलो ये तो समझ में आ गया, इसके नीचे ये क्या बना हुआ है? ये वो है कि जब हम लोग सी वाटर का यूज़ करेंगे, जब समुद्र का पानी यूज़ करेंगे, जो वेस्टेज होगा ना वो यहाँ से निकल कर वापस समुद्र में भेज दिया जाएगा। जो और ज़्यादा जो हम नमक को अलग करेंगे, है ना, नमक को अलग करेंगे इस पानी से, पानी को साफ़ करेंगे, तो जहाँ जो भी हमारा वेस्टेज बचेगा, जो भी नमक बचेगा, गाढ़ा पानी बचेगा, वो सारा का सारा यहाँ पर सी में वापस से भेज दिया जाएगा इस रास्ते के माध्यम से। तो इस प्रकार से हम क्या करते हैं, नमक को अलग कर देते हैं। तो ये तो हमारा एक नॉर्मल सा डीसैलिनेशन प्रोसेस हो गया, ये नॉर्मल प्रोसेस है। लेकिन जो लक्षद्वीप के अंदर प्लांट लगाया गया है, जो ऑलरेडी काम कर रहा है, जो कि एक लाख लीटर पानी हर रोज़ यहाँ पे साफ़ करके लोगों को पीने योग्य प्रोवाइड करवाता है, वो बेसिकली एल टी डी डी टेक्नोलॉजी के माध्यम से करवाता है। तो ये एल टी डी डी टेक्नोलॉजी क्या है, इसको समझते हैं। ये टेक्नोलॉजी मैं आपको इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि UPSC ऑलरेडी यहाँ पर इसके ऊपर सवाल पूछ चुका है, ठीक है। तो एल टी डी डी का मतलब देखो हम समझ ही चुके हैं ऑलरेडी, इसका मतलब है लो टेम्परेचर थर्मल डेसिलेशन डिसैलिनेशन, ठीक है। अब इसमें होता क्या है कि आ, इस टेक्निक में एक अलग एक अलग मेथड यूज़ किया जाता है। देखो जो हमारा ओशन होता है ना, मान लो यहाँ पर ये हमारा एक समुद्र है। अब समुद्र में दो हिस्से होते हैं, एक तो ऊपर हिस्सा ये हो गया हमारा सरफेस, ऊपर वाला क्या हो गया, ये हो गया सरफेस। उसके बाद में समुद्र के अंदर गहराई में जाओगे तो वो क्या कहलाता है, जो अंदर वाला रीजन होता है वो हमारा डीप वाटर कहलाता है, डीप सी कहलाता है, यानी कि समुद्र की गहराई वाला पानी। जो समुद्र की गहराई वाला पानी होता है ना, समुद्र के अंदर जो गहराई होती है, गहरे के अंदर जो पानी प्रेजेंट होता है वो थोड़ा ठंडा होता है, वो कूल होता है। लेकिन जो सरफेस के ऊपर ऊपर सतह पर पानी तैर रहा होता है वो थोड़ा वार्म होता है, गर्म होता है, ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, इसी टेम्परेचर का हम यूज़ करते हैं। अब ऊपर सतह का पानी काफ़ी गर्म होता है, अंदर बिल्कुल गहराई में जाओगे तो पानी ठंडा होता है, और इन दोनों के बीच का जो टेम्परेचर डिफरेंस है ना, वो टेम्परेचर डिफरेंस कम से कम चार डिग्री सेल्सियस से लेकर आठ डिग्री सेल्सियस का होना चाहिए, तब जाके वहाँ के पानी का हम प्रॉपर यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर एल टी टी डी टेक्नोलॉजी का यूज़ करके इस समुद्र के पानी को साफ़ कर सकते हैं, ठीक है। तो मतलब ऊपर जितना टेम्परेचर है उससे चार डिग्री सेल्सियस या आठ डिग्री सेल्सियस कम टेम्परेचर अंदर समुद्र के अंदर होना चाहिए, डीप सी में होना चाहिए, ठीक है। अब उसका हम करेंगे क्या, इसको समझते हैं। अब होगा ये ये वाला प्रोसेस देखो, ये एल टी टी डी टेक्नोलॉजी को यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है। इधर गर्म पानी हो गया वार्म वाटर, इधर कोल्ड वाटर हो गया, यानी कि जो समुद्री गहराई से लिया गया है। अब वार्म वाटर जो होगा ना, ये बेसिकली क्या होता है, इवापोरेट हो रहा होता है, है ना, सूख रहा होता है, भाप निकल रही होती है। जो भाप उड़ती है ऊपर उसमें नमक तो होता नहीं है, ध्यान रखना। जो समुद्र का पानी है, समुद्र का पानी है, अगर वो भाप ऊपर भाप बन के उड़ेगा तो उसमें नमक तो होता नहीं है, उसमें नमक नहीं होता है। उसी वाटर वेपर का यहाँ पर यूज़ किया जाएगा। तो वो जो वार्म वाटर है ना, इस गर्म पानी को पहले पंप करेंगे ऊपर प्लांट के अंदर में, फिर इससे यहाँ पर जो वाटर वेपर है वो निकाला जाएगा, है ना, यानी कि भाप बनेगा। भाप बनकर यहाँ पर इस वाली शील्ड में निकल कर आएगा। लेकिन अभी होगा क्या, इधर से हम ठंडा पानी लेंगे और ठंडे पानी को यहाँ पर इस पाइप के थ्रू गुजारेंगे, ताकि यहाँ पर हम क्या कर सकें, हम यहाँ पर गर्म पानी और ठंडे पानी का कंडेंसेशन करा सकें। यानी कि इसके माध्यम से जो वाटर वेपर है ना, जो भाप है, उसको हम लिक्विड के अंदर कन्वर्ट करवा सकें। इसी को हम कंडेंसेशन बोलते हैं, जिसके माध्यम से क्या होगा, हमें एक फ्रेश वाटर मिल जाएगा और वो फ्रेश वाटर इस प्रकार से हम निकाल कर यूज़ कर सकेंगे। तो ये एक एल टी टी डी टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाता है। तो सिंपल सा फॉर्मूला था, है ना। यहाँ पे जो प्रेशराइज्ड वाटर वेपराइज होगा उसको ट्रैप किया जाएगा ट्यूब में, एक चैम्बर में, कोल्ड वाटर वहाँ से निकाला जाएगा, है ना, और उससे यहाँ पर कंडेंसेशन करवाया जाएगा। और जो हमारा भाप होगा उससे यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, जो वाटर वेपर होता है, क्योंकि कंडेंसेशन मतलब क्या होता है, जो वाटर वेपर है उसको लिक्विड में कन्वर्ट करना, वो प्रोसेस यहाँ पर कर दिया जाता है। इससे क्या होगा, हमें नमक नहीं मिलेगा, साफ़ पानी मिलेगा। ये वाला प्लांट ऑलरेडी लक्षद्वीप के अंदर में देखने को मिल जाता है, बट इसमें हाई एनर्जी चाहिए होती है। दैट इज़ वाई अभी यहाँ पर काम कर रहे हैं कि एक ऐसा प्लांट लगाया जाए जो कि पोल्यूशन फ्री हो, जो कि एमिशन वगैरह ना करे।
नौदन आते हैं हम लोग अपने Editorial Discussion पर। तो एडिटोरियल आज हमारे पास में कोई भी एडिटोरियल काम का नहीं है, बिल्कुल आप सारे एडिटोरियल स्किप कर सकते हो, कोई भी काम का नहीं है। लेकिन हमें क्योंकि एक मेंस क्वेश्चन भी लिखना है तो उसके बेसिस पर हमने एक इंडियन एक्सप्रेस का एडिटोरियल फिर भी ले लिया है, उसको हम डिस्कस करेंगे। और बहुत बेहतरीन आर्टिकल है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये आपको इंडियन एक्सप्रेस का एडिटोरियल देखने को मिलेगा, इंडिया एंड द एंग्लोस्फेयर। समझेंगे एंग्लोस्फेयर क्या है और इंडिया की क्या बात कर रहे हैं। यहाँ पे जो राइटर हैं, पहली बात नाम ही काफ़ी है, वो हैं सी राजा मोहन। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी है ये, काफ़ी सारे जो इंटरनेशनल अफेयर्स वाले आर्टिकल होते हैं वो इंडियन एक्सप्रेस के अंदर यही लिखते हैं, है ना। सी राजा मोहन, आपने कई बार इनका नाम सुना भी होगा, बहुत इंटरनेशनल अफेयर्स के आर्टिकल उन्होंने लिखे हैं इंडियन एक्सप्रेस के अंदर में। तो हुआ कि कि इन्होंने ये आर्टिकल लिखा है और अब आपको यहाँ पर एक पिक्चर दिख रहा होगा। ये क्या पिक्चर है? ये तो सबमरीन लग रही है, पनडुब्बी लग रही है। अब पनडुब्बी के अंदर ये तीन चीज़ें क्या हैं? ये बेसिकली तीन देशों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, यानी कि यूके, यूएस और ऑस्ट्रेलिया। यानी कि इस पूरे आर्टिकल में राइटर ने चर्चा की है ऑकस के बारे में, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे, ऑकस मतलब यूएस, यूके, ऑस्ट्रेलिया। फिर से बोलता हूँ, ए से ऑस्ट्रेलिया, यू से यूके और यू से यूएस, ऑकस, ठीक है। तो इस बॉडी को यहाँ पर बनाया गया है। इसके अंदर तीन देश आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो ये तीन देशों का क्या है महत्व, ऑकस कैसे काम करता है, प्लस इससे यहाँ पर इंडिया को क्या-क्या चैलेंजेस फेस करने पड़ सकते हैं और भारत को क्या करना चाहिए इस ग्रुप के रिगार्डिंग, वो चीज़ें यहाँ पर राइटर ने समझाई हैं बहुत बेहतरीन तरीके से। आपने कई सारे आर्टिकल ऑकस को लेकर ऑलरेडी पढ़ लिए हैं, लेकिन ये एक वन ऑफ द बेस्ट है। समझते हैं एग्जैक्टली क्या है इनके कहने। दोस्तों बस स्क्रीन पर नीचे आपको दिखाई पड़ रहा होगा, स्क्रीन पर नीचे आप चीज़ों को फॉलो कर सकते हो और अच्छे से सुन, सुनते रहना, आपको यहाँ पर सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। कॉन्टेक्स्ट क्या है, न्यूज़ क्या है, पहले हम इसको समझते हैं। न्यूज़ क्योंकि किसी न्यूज़ के बेसिस पर ही तो एडिटोरियल लिखा जाएगा। तो न्यूज़ ये है कि हाल ही में यूएस, यूके और ऑस्ट्रेलिया, ये जो तीनों देश हैं, इन्होंने अपनी जो प्लानिंग है ना वो यहाँ पर लोगों के सामने लाकर रख दी है। और इनकी प्लानिंग यहाँ पर यह है कि ये नई न्यूक्लियर पावर सबमरीन्स को बनाएंगे। देखो जो सबमरीन होती है पनडुब्बी, यानी कि जो समुद्र के अंदर में चलती है। अब पनडुब्बी भी दो प्रकार की होती हैं, एक तो होती है न्यूक्लियर पावर, एक होती है कन्वेंशनल। जो कन्वेंशनल वाली सबमरीन होती है ना, इसको बार बार पानी के बाहर आना पड़ता है, सप्ताह में एक बार तो पानी के बाहर आना ही पड़ता है, अपनी बैटरी चार्ज करके वापस अंदर जाना पड़ेगा। लेकिन न्यूक्लियर पावर सबमरीन को आप थोड़ा लंबे समय तक पानी के अंदर रख सकते हो। और पनडुब्बी का मतलब वो क्या होगा जो जल्दी बाहर बाहर आएगी, अगर जल्दी बाहर आएगी तो वहाँ पे वो पकड़ी जाएगी, लेकिन अगर लंबे समय तक पानी के अंदर में रह सकती है तो वो एक बेस्ट सबमरीन कहलाती है। तो न्यूक्लियर पावर सबमरीन के अंदर में यहाँ पर इसी चीज़ का यूज़ करके हम उसको बैटरी को चार्ज करेंगे, लेकिन यहाँ पर पानी के अंदर ही किया जा सकता है, आप ऐसा कह सकते हो सिंपल फॉर्म में समझने के लिए। पानी के बाहर आने की यहाँ पर इतनी आवश्यकता होगी नहीं। तो ऐसी वाली सबमरीन बहुत कम देशों के पास में, क्या भारत के पास में? हाँ है भारत के पास में।
यूके के पास में हाँ है, यूएस के पास में है, चाइना के पास में है, तो कुछ ही कंट्रीज है जिनके पास में सबमरीन्स हैं। ऑस्ट्रेलिया एक ऐसा देश है जिसके पास में ये न्यूक्लियर पावर सबमरीन नहीं है। तो अभी इस ऑकस ग्रुप को जो साल 2021 में बनाया गया था, इस ग्रुप के बारे में यहाँ पर चर्चा की गई है कि इस ग्रुप के माध्यम से क्या होगा, यूएस और यूके इन दोनों देशों के पास में जो ये सबमरीन्स ऑलरेडी है, ये दोनों मिलकर इस न्यूक्लियर पावर सबमरीन को ऑस्ट्रेलिया को देने वाले हैं, यानी ऑस्ट्रेलिया के पास में ये सबमरीन आने वाली है। तो ऑस्ट्रेलिया यहाँ पर उन देशों वाली लिस्ट को ज्वाइन कर लेगा जिन देशों के पास में ऑलरेडी न्यूक्लियर पावर सबमरीन्स आज के समय पर प्रेजेंट है। बात ये की जा रही है आखिरकार ऐसा क्यों किया जा रहा है, तो सिंपल सी बात है, एक सिंपल सादी चीज़ ये नज़र आ रही है कि जो चाइना का इन्फ्लुएंस है इंडो पैसिफिक रीजन में, उससे लड़ने के लिए यहाँ पर ये काम किया जा रहा है। अच्छा, ये क्या है, तो इंडो पैसिफिक रीजन क्या है, ये आप देखो, इंडियन ओशन ये हुआ, इधर पैसिफिक ओशन हुआ, ये पूरा का पूरा यहाँ पर इंडो पैसिफिक रीजन कहलाता है, ठीक है। अब यहीं पर ऑस्ट्रेलिया है, ऊपर चाइना है। चाइना बार बार यहाँ पे अपना जो अग्रेशन है इस पूरे रीजन में दिखाना चाहता है, दिखाता भी है। तो यूएस यूके जैसे देश जो कि यहाँ पे आसपास भी नहीं है, वो चाहते हैं कि हम लोगों का भी जो रोल है ना इस पूरे रीजन में वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाए, क्योंकि ये एरिया सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा रेलिवेंट है। तो यूएस यूके साथ में आ रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया के साथ मिलकर इस रीजन के अंदर सिक्योरिटी प्रोवाइड करवाने का काम करेंगे, क्योंकि अभी ऑस्ट्रेलिया के पास में इस प्रकार की सबमरीन नहीं है, तो इस प्रकार की सबमरीन अभी ऑस्ट्रेलिया को प्रोवाइड करवाएगा यूएस और यूके, ऐसा यहाँ पर नजर आएगा, ठीक है, ताकि ऊपर चाइना को काउंटर किया जा सके, चाइना को टैकल किया जा सके। इतनी बात समझ में आई। तो इसी की जो प्लानिंग है कि हाँ भैया हम न्यूक्लियर पावर सबमरीन देने वाले हैं इनको, यह जो प्लानिंग है ये सामने निकल कर आ जाती है। इन्होंने यहाँ पर ये सामने इसके बारे में चर्चा की है। इस ऑकस पैक्ट के अंदर में क्या है कि ऑस्ट्रेलिया को लगभग तीन इस प्रकार की न्यूक्लियर पावर सबमरीन दी जाएंगी और अमेरिका यहाँ पर इस सबमरीन इसको प्रोवाइड करवाएगा। जो ऑकस अग्रीमेंट है इसके अंदर जो ऑस्ट्रेलिया है इसको ये जो सबमरीन दी जा रही है इसमें यूएस तो दे ही रहा है, लेकिन यूके भी यहाँ पर हेल्प करेगा। अच्छा, ये जो काम हो रहा है ना इसको लेकर कई सारे देश तो खुश हैं कि हाँ भैया चलो सही है, ऑस्ट्रेलिया को यहाँ पर सबमरीन मिल रही है, इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर सिक्योरिटी मेंटेन होगी। लेकिन कुछ लोग यहाँ पर इसको क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, जैसे चाइना। चाइना यहाँ पर इस ग्रुप की पूरी तरह से आलोचना कर रहा है। चाइना कह रहा है कि आपने यहाँ पर एक और ग्रुप बना दिया है, जैसा आपने क्वाड बनाया है ना, जो इंडो पैसिफिक रीजन है वहाँ पर क्वाड वाला ग्रुप भी काम करता है। क्वाड का मतलब है चार देशों का ग्रुप, यानी कि इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, यूएस और साथ ही साथ में जापान। ये चार देशों का ग्रुप है पूरा क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग। तो उसका काम भी यही कि चाइना को टैकल करना। तो चाइना यहाँ पर बोलता है कि देखो एक बहुत खतरनाक अलायंस बना दिया है ऑकस, बिल्कुल क्वाड की तरह, ठीक है। तो चाइना यहाँ पर इसके प्रति अपनी जो आलोचना है वो लगातार प्रकट कर रहा है। चाइना इसके अगेंस्ट में आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। लेकिन क्या हुआ, ये जो पैक्ट हुआ है ऑकस वाला, ये जो ऑकस तीनों कंट्रीज़ का यहाँ पर ये अरेंजमेंट हुआ है, इसकी वजह से इंडिया के पास में कुछ अपॉर्चुनिटीज़ भी आ सकती हैं, कुछ अवसर भारत को मिलेंगे कि हम लोग क्या कर सकें, यूएस के साथ में और ज़्यादा अरेंजमेंट कर सकते हैं, मिलकर काम कर सकते हैं, लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स भी क्रिएट हो सकती हैं, वो यहाँ पर राइटर ने समझाया है। अब उसको आगे समझने से पहले थोड़ा सा ऑकस के बारे में फैक्चुअल डेटा समझ लो जो प्रीलिम्स में आपसे पूछा जा सकता है। जैसे ऑकस समझ ही चुके हो, एक ट्राइलेटरल सिक्योरिटी पार्टनरशिप यानी तीन देशों का ग्रुप है जो कि इंडो पैसिफिक रीजन के लिए बनाया गया है। ऑस्ट्रेलिया, यूके, यूएस, यहाँ पर ये तीन देश आपको देखने को मिलेंगे। इन तीन देशों के बीच में ये जो पूरा का पूरा ग्रुप है, ये जो अग्रीमेंट है, ये साइन किया गया था 2021 के अंदर में, ठीक है, जिसके तहत यहाँ पर क्या है कि हम लोग ऑस्ट्रेलिया को, हम लोग नहीं मतलब यूएस जो है अपनी न्यूक्लियर सबमरीन की जो टेक्नोलॉजी है वो ऑस्ट्रेलिया के साथ में शेयर करेगा, ठीक है। आगे आते हैं। अब इसमें केवल इतना ही नहीं है, ये जो तीनों देश है ना, इन ये तीनों देश अलग अलग मामले में भी कोऑपरेट करेंगे, जो खासकर टेक्नोलॉजीज़ है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, क्वांटम टेक्नोलॉजी है, ठीक है, अंडर सी कैपेबिलिटीज़ हैं, तो इस मामले में भी यहाँ पर ये तीनों देश आपस में मिलकर कोलैबोरेट करने वाले हैं, कोऑपरेट करके यहाँ पर काम करने वाले हैं। सवाल यहाँ पर यह है कि चलो सही है, राइटर ये बोलता है कि ये जो ऑकस ग्रुप है ना, ये कहीं ना कहीं चिंता वाली बात है हमारे पूरे एशिया के लिए। इंडिया भी आता है उस रीजन में, इंडो पैसिफिक रीजन है, चाइना है, ये ग्रुप पूरे के पूरे एशिया के लिए कहीं ना कहीं चिंता साबित हो सकता है। अच्छा ऐसे कैसे? तो राइटर ने पहला पॉइंट दिया है वो है रीजनल सिक्योरिटी। देखो ऑकस पार्टनरशिप जो है ना, ये कहीं ना कहीं इंडो पैसिफिक रीजन की सिक्योरिटी को और ज़्यादा बेकार कर सकता है। अभी तो हम इंडो पैसिफिक रीजन की सिक्योरिटी और स्टेबिलिटी के बारे में बात कर रहे हैं। इंडो पैसिफिक रीजन क्या है अभी हमने डिस्कस किया था ना, मैंने आपको पिक्चर दिखाया था। तो ये कह सक ये कह रहा है कि सिक्योरिटी को और ख़राब कर सकता है। क्यों? क्योंकि चाइना चुप बैठेगा नहीं, और यहाँ पर ये कंट्रीज़ आपस में अग्रीमेंट कर रही हैं, ये न्यूक्लियर सबमरीन्स प्रोवाइड करवा रही हैं, जिससे यहाँ पर इसमें चिंताएं बढ़ सकती हैं। ये जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है ना, इसका बहुत ज़्यादा बढ़ावा हो सकता है, और ये न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी अपने आप पे बहुत ज़्यादा खतरनाक होती हैं। इसको जिसका फैलावा अगर कम से कम होगा तो वही ज़्यादा बेहतर होगा, लेकिन कहीं ना कहीं अशांति बनाता हुआ नजर आएगा इंडो पैसिफिक रीजन में, ये यहाँ पर बोला गया। दूसरा पॉइंट राइटर मेंशन करते हैं वो है डिप्लोमेटिक इम्प्लीकेशन, यानी जो ऑकस पार्टनरशिप है ना, ये कहीं ना कहीं यहाँ पर कुछ कंट्रीज़ के लिए ज़्यादा अच्छा नहीं नज़र आ रहा, जैसे इंडिया के लिए, जापान के लिए, साउथ कोरिया के लिए, ये सारे देश यहीं पर तो आते हैं, इनके साथ में अच्छा नहीं नज़र आ। क्यों? क्योंकि फिर अगर ऑस्ट्रेलिया के साथ में यूएस यूके की पार्टनरशिप होती है ना, तो ये तीनों ग्रुप अलग से ही काम करने लगेंगे, ये तीनों ग्रुप का एलाई बन जाएगा, और यूएस का जो अलायंस है, यूएस का जो पार्टनरशिप है दूसरे कंट्रीज़ के साथ में, वो कहीं ना कहीं अफेक्ट होता हुआ नजर आएगा। ये तीन कंट्रीज साथ में मिलकर काम करने वाली हैं, ऐसा यहाँ पर देखने को मिलेगा। ये तीनों अपने मग्न होकर काम करेंगी, बाकी जो यहाँ पर कंट्रीज़ हैं, इंडिया, जापान, साउथ कोरिया जैसी कंट्रीज़ हैं, इनको यहाँ पर झटका लगने वाला है इस ग्रुप से। तीसरा यहाँ पर है इम्पैक्ट ऑफ नॉन प्रोलिफरेशन। देखो ऑकस पार्टनरशिप के अंदर directly nuclear power submarine technology transfer की जा रही है ऑस्ट्रेलिया को, ऑस्ट्रेलिया को ये डायरेक्ट टेक्नोलॉजी दी जा रही है। और जबकि हम बात करते हैं कि जो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी है इसको, इसके फैलावे को कम से कम कर सकें, इसको आगे बढ़ावा ना दें, वरना ये बहुत डेंजरस साबित हो सकता है। और अगर ये कदम उठ गया सही से तो आने वाले समय में और भी बहुत सारे देश होंगे जो कि न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज़ को आगे परस्यू करने लगेंगे, बहुत सारे अग्रीमेंट्स और भी दुनिया भर में होने लगेंगे। तो जितनी ज़्यादा यहाँ पर न्यूक्लियर टेक्नोलॉजीज़ होंगी उतना ज़्यादा, जितनी ज़्यादा यहाँ पर कह सकते हो लोग कंट्रीज़ के पास में न्यूक्लियर कैपेबिलिटीज़ होंगी, उतने ज़्यादा जो खतरा है वो बढ़ता हुआ नजर आएगा। ठीक है, कह सकते हो घर में जितने ज़्यादा बर्तन होंगे आपस में टकराएंगे और उतनी ज़्यादा आवाज़ आएगी। तो <laughs> ऐसे यहाँ पर लिंक करके इसको देख सकते हो। फिर उसके बाद में बात आ रही है यहाँ पर इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेस की, यानी जो ऑकस पार्टनरशिप है ना, इन्होंने यहाँ पर और भी चिंताएं दिखाई हैं भारत जैसे कंट्री के लिए। देखो भारत यहाँ पर जो है ना एक डिफेंस इंडस्ट्री के मामले में एक इंपॉर्टेंट कंट्री है, है ना, हमने डिफेंस के मामले में काफ़ी काम किया है। अब ये जो अग्रीमेंट ऑकस के बीच में हो गया है ना, इससे क्या होगा, इससे यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया की जो कैपेबिलिटीज़ है वो एकदम से बढ़ जाएगी, ऑस्ट्रेलिया की सक्षमता को एकदम से बढ़ा देंगे। और कहीं ना कहीं इंडिया के पास में अभी इस टेक्नोलॉजी के मामले में इंडिया इतना आगे नहीं निकला है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया के पास में अभी तो शून्य, अभी तो कुछ नहीं है, लेकिन इस अग्रीमेंट के माध्यम से ये एकदम से भारत से आगे निकल जाएगा। तो वो प्रॉब्लम्स यहाँ पे नज़र आ रही हैं। ठीक है, तो ये तो चैलेंजेस के बारे में बताया गया कि क्या क्या चिंता है यहाँ पर ऑकस ग्रुप को लेकर। अब बात यहाँ पर यह है कि what will be the strategic consequences for India, India के लिए बढ़िया क्या है इस ग्रुप को लेकर। चिंताएं तो हमने डिस्कस कर लिया, अब बढ़िया क्या है इसको समझते हैं। इससे क्या होगा, ऑस्ट्रेलिया के साथ में हम रिलेशंस को इंप्रूव करते हुए नजर आएंगे, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के साथ में देखो हम लोग और ग्रुप जैसे क्वाड ग्रुप है, क्वाड ग्रुप में भी हम ऑस्ट्रेलिया के साथ में पार्टनरशिप कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, एक और अवसर बनता हुआ नज़र आएगा कि इंडिया जो है ना साइंस एंड टेक्नोलॉजी कोऑपरेशन के मामले में ऑस्ट्रेलिया के साथ में और ज़्यादा डीपली कोऑपरेट कर सके, मिलकर बातचीत कर सके। इससे क्या होगा, इंडिया की जो खुद की टेक्नोलॉजी कैपेबिलिटीज़ है वो यहाँ पर इंक्रीज़ होती हुई नज़र आएंगी और ऑस्ट्रेलिया के साथ में मिलकर इस पूरे रीजन में हम लोग शांति को बना सकेंगे, यानी शांति के शांति को मेंटेन करने के बारे में चर्चा कर सकेंगे इस पूरे के पूरे रीजन में। कैसे, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर यह है ना कि इंडिया जो है ना अपना जो पार्टनरशिप है वो ऑकस ग्रुप के साथ में बढ़ा पाएगा, यानी यूके, यूएस, ऑस्ट्रेलिया तीनों के साथ में कोऑपरेट कर सकेगा। तो ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हमारे पास में आएंगी, हम ज़्यादा अच्छी तरीके से इंडो पैसिफिक को सिक्योर बना सकते हैं, चाइना से बचा सकते हैं। फिर उसके बाद में राइटर ने मेंशन किया है कि हमें क्या करना पड़ेगा, देखो जो एंग्लोस्फेयर वाला आइडिया है ना, इसको हम यहाँ पर गले लगा रहे होंगे। इसका मतलब क्या है, देखो इंडिया का आप इतिहास देखोगे तो जितने भी यहाँ पर विदेशी कंट्रीज़ है जैसे New Zealand, Canada, Australia, UK, US, ये यहाँ पर जितने भी अंग्रेज बोलने वाले लोग हैं ना, इनके साथ में रिलेशंस हमारे इतने ज़्यादा अच्छे नहीं हैं, काफ़ी सारी डिफ़िकल्टीज हमने फेस की हैं। लेकिन ऑकस ग्रुप के माध्यम से कहीं ना कहीं जो इंग्लिश स्पीकिंग ये जो कंट्रीज़ हैं, ये सब लोग यहाँ पर कहीं ना कहीं इंडिया के इस पर्टिकुलर रीजन में, इंडो पैसिफिक रीजन के अंदर होंगे। इससे कहीं ना कहीं यहाँ पर क्या होगा, इन दोनों इन सभी कंट्रीज़ के और इंडिया के जो रिलेशंस हैं वो यहाँ पर काफ़ी मजबूत होते हुए नजर आएंगे, है ना। इससे क्या होगा, जो जियोपॉलिटिकल बॉन्ड्स है वो यहाँ पर मजबूत होते हुए नजर आएंगे, क्योंकि इंडो पैसिफिक रीजन में ये तीनों कंट्रीज़ मिलकर काम करेंगी और इंडिया यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट कंट्री है इंडो पैसिफिक रीजन का, तो इनके रिलेशंस यहाँ पर एक्सपैंड होते हुए नजर आएंगे। आने वाले समय पर हो सकता है इनके टाइज और ज़्यादा मजबूत हो जाएँ। ठीक है, फिर उसके बाद में पॉसिबिलिटी है कि जैसे अभी ऑकस ग्रुप तैयार हो गया है ना, तो इससे क्या करे इंडिया भी इसमें ऐड हो जाए, इंडिया भी साथ में मिलकर क्या करे बहुत सारे मिलिट्री कोऑपरेशन कर सके, है ना, जॉइंट अभ्यास कर सके, कुछ और चीज़ें भी हम लोग कर सकते हैं, क्योंकि ये देश अब यहाँ पर रहेंगे, इनका थोड़ा सा प्रेजेंट जो प्रेजेंस है वो इस पर्टिकुलर रीजन में रहेगा, तो इससे भारत के रिलेशंस जो है इन देशों के साथ में इंप्रूव होते हुए नजर आएंगे। अब सवाल यहाँ पर यह है कि इंडिया जो है ना इस पूरे ऑकस ग्रुप को लेकर जो ये पूरा का पूरा डील हुआ है इसका कैसे बेहतरीन तरीके से यूज़ कर सकता है। तो देखो भारत के लिए क्या होगा, पहली बात तो कोलेब्रेशन के लिए ना बहुत सारी जो अपॉर्चुनिटीज़ है वो यहाँ पर ओपन हो चुकी हैं। इंडिया क्या कर सकता है और बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ को ओपन कर सकता है। ऑकस कंट्रीज़ के साथ में हम कोलेबरेट कर सकते हैं, है ना। ये लोग टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र की बात करें तो कोलेबरेट कर सकते हैं टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के मामले में, इनसे कुछ और चीज़ें हम लोग ले सकते हैं, कुछ नई नई टेक्नोलॉजीज़ यहाँ पर ले सकते हैं। या मैरीटाइम सिक्योरिटी हुआ, साइबर सिक्योरिटी हुआ, उस मामले में भारत यहाँ पर ऑकस कंट्रीज़ के साथ में कोलेबरेट कर सकता है और ऑकस कंट्रीज़ मना नहीं करेंगी, हम लोग यहाँ पर कोलेब्रेशन नए नए कर सकते हैं। प्लस उसके बाद में इंडिया को ना क्या करना पड़ेगा, एक काम और करना पड़ेगा, एक बैलेंस बना के रखना होगा। ऐसा नहीं है कि ऑकस ग्रुप आ रहा है इंडिया वाले रीजन में तो हम इसके साथ ही मिल जाएँ, हमें दूसरी कंट्रीज़ के ऊपर ध्यान रखना होगा, जैसे रशिया, फ्रांस, जापान जो है इनके साथ में भी पार्टनरशिप को मेंटेन रखना होगा, इन्हीं के साथ में यानी ऑकस के साथ में प्रॉपरली पूरा मिल नहीं जाना होगा, ठीक है। फिर उसके बाद में जो क्वाड ग्रुप है उसको मजबूत करने के ऊपर काम करना होगा, क्योंकि क्वाड ग्रुप भी यहाँ पर अपने आप में एक इंपॉर्टेंट ग्रुप है, जहाँ पे चार कंट्रीज़ हैं, जहाँ पे अगेन इंडिया ऑस्ट्रेलिया दोनों हैं। क्योंकि क्वाड ग्रुप का भी काम क्या है कि जो इस particular region Indo Pacific region जो है ना, यहाँ पर इस पर्टिकुलर रीजन को स्टेबल करना, यहाँ पे जो पावर है उसको यहाँ पर बैलेंस करके चलना। तो क्वाड ग्रुप को मजबूत करना भी काफ़ी ज़्यादा आवश्यक है। भले ऑकस तैयार हो जाए कोई बात नहीं, हम ये नहीं चाहते ऑकस ग्रुप एक ही ग्रुप आ जाए इस पूरे रीजन के अंदर में, ऑकस ग्रुप ही तैयार होकर वही इस पूरे रीजन में राज करने लगे तो इंडिया का प्रेजेंस यहाँ पर काफ़ी कम हो जाएगा। तो हमें क्वाड ग्रुप को भी मजबूत करके चलना पड़ेगा, जहाँ पर इंडिया का एक काफ़ी बड़ा प्रेजेंस नज़र आता है, ठीक है। फिर उसके बाद में राइटर ने मेंशन किया है कि भारत को जो छोटे-छोटे और देश हैं उनका जो इंटरेस्ट है वो भी यहाँ पर इंश्योर करके चलना होगा। ऐसा नहीं है कि ऑकस के पीछे हम भागें और ऑकस के साथ में ही सारा काम करें और बाकी छोटी-छोटी कंट्रीज़ को पीछे छोड़ दें, ऐसा नहीं होने वाला। और इस पर्टिकुलर रीजन में भी यानी इंडो पैसिफिक रीजन में भी आसपास काफ़ी सारे छोटे-छोटे आइलैंड कंट्रीज़ हैं, है ना, उनके साथ में भी हमें जो अपने रिलेशन है वो इंश्योर करने होंगे, उनका जो इंटरेस्ट है वो भी ध्यान रखना होगा, उनको कोई नुकसान ना हो उन चीज़ों से उसका ध्यान में रखना होगा, नहीं तो फिर ये ग्रुप अपना काम करता रहेगा, अगर कोई इश्यूज़ होते हैं तो बाकी कुछ कंट्रीज़ को वहाँ पे परेशानी होगी, इससे रिलेशंस काफ़ी ख़राब होंगे। तो हमें इंश्योर करना होगा बाकी सारी कंट्रीज़ भी बिल्कुल सेफ्टी के साथ में आराम से वहाँ पर रह सकें। तो आई होप गाइज आपको यहाँ पर इंडिया ऑकस को लेकर सारा का सारा जो इन्फॉर्मेशन है वो क्लियर हो चुका है। अब इसके बेसिस पर आज का हमारा मेंस का क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या बोलता है? क्वेश्चन है how does the AUKUS group impact India's strategic interest in the Indo Pacific region and what should be the India's approach towards this new development. मतलब जो ये ऑकस ग्रुप है ना, इसका इम्पैक्ट भारत के ऊपर क्या पड़ेगा, यानी इस पूरे इंडो पैसिफिक रीजन में ना जो भारत का इंटरेस्ट है उसके ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है इस ऑकस ग्रुप का।
दूसरा यहाँ पे बताना है कि इंडिया का अप्रोच क्या होना चाहिए, यानी जो ऑकस ग्रुप नया डेवलपमेंट हो रहा है, नई चीज़ें आ रही हैं, तो इसको लेकर भारत का क्या अप्रोच होना चाहिए, भारत को क्या करना चाहिए, ये आपको समझाना है। ठीक है, तो हिंदी में भी रीड कर देता हूँ। ऑकस समूह भारत प्रशांत क्षेत्र में भारत के सामरिक हितों को कैसे प्रभावित करता है और इस नए विकास के प्रति भारत का दृष्टिकोण क्या होना चाहिए, ये आपको समझना आना है। ढाई सौ शब्दों में आंसर लिखना और आंसर लिखने के बाद में कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पे सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains answer writing full form मिलेगा आपको, मेरा चैनल मिल जाएगा। पचास हज़ार से ज़्यादा लोग वहाँ पर जुड़े हुए हैं। आप भी मेरे साथ में जुड़कर अपने जो आंसर राइटिंग है, जो भी आप आंसर लिखोगे वहाँ पर सबमिट कर सकते हो। आंसर को सबमिट करने के साथ साथ दोस्तों एक छोटा सा काम करना है, एटलीस्ट सभी लोगों को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे ना, तो बहुत सारे बेनिफिट्स होंगे आपको भी और सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो आप अपने नोट्स में इंक्लूड कर सकोगे। सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती तो आप उनको बता सकोगे कि यहाँ यहाँ पर आपको एक इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। ठीक है, तो इस वे में हम लोग इस पूरे के पूरे ग्रुप को चलाते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल वैसे हमारा देखो टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट के अंदर यहाँ पर एक और छोटा सा आर्टिकल देखने को मिलेगा। सॉरी, टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट के अंदर नहीं, फ्राइडे में देखो एक इंटरव्यू पब्लिश होता है, तो आज भी यहाँ पर ओपिनियन पेज पर एक इंटरव्यू आया है जो कि बात करता है किसके बारे में, चाइल्ड मैरिज के बारे में। और आपको पता होगा चाइल्ड मैरिज वाला जो पूरा का पूरा आर्टिकल है वो मैंने आपको कल ही पढ़ाया है। कल बहुत डिटेल से मैंने सारी की सारी इन्फॉर्मेशन दी है कि जो लड़कियों की उम्र है वो यहाँ पर बात की जा रही है उसको बढ़ा दिया जाए, अट्ठारह से इक्कीस कर दिया जाए, है ना। तो शादी की उम्र अट्ठारह से इक्कीस करने के बारे में काफ़ी सारी चर्चा की जा रही है। केंद्र सरकार यहाँ पर इसको लागू करने वाली है, वो हमने कल डिस्कस किया था, उसी को लेकर ये आर्टिकल में चर्चा की जा रही है। ठीक है, अब दोनों ये राइटर हैं, आपस में बातचीत कर रही हैं, आपस में इंटरव्यू कर रही हैं, तो दो चार पॉइंट यहाँ पर इन्होंने बोले हैं, क्या क्या है उसको थोड़ा बहुत देख लेते हैं। सबसे पहली चीज़ इन्होंने बोला है कि जो चाइल्ड मैरिज हो भी रही है ना आज के समय में, इसमें दो तीन चीज़ें मैटर करती हैं। पहली चीज़ वेल्थ, और दूसरी चीज़ यहाँ पर आ जाती है वो है पॉवर्टी। अब आप कहोगे इसका मतलब क्या है। और तीसरी चीज़ यहाँ पर एजुकेशन। ये तीन चीज़ें जो कि बहुत मैटर करती हैं चाइल्ड मैरिज में। आप यहाँ पर खुद भी फील कर पा रहे होंगे। होता क्या है कि जो बाल विवाह हो रहा है बच्चों का, काफ़ी बार होता नहीं है कि 18 साल से कम उम्र में यहाँ पर देखो अभी जो जो मैरिज का क्राइटेरिया रखा गया है, लड़की की कम से कम 18 साल होनी चाहिए और लड़के की 21 साल। अगर 18 साल से कम लड़की की उम्र है या 21 साल से कम लड़के की उम्र है, इस उम्र में शादी करवाओगे तो बाल विवाह कहलाएगा। तो मिनिमम लड़की की 18 और लड़के की 21 तो होनी ही चाहिए, ये यहाँ पर बोला जा रहा है। रिसेंटली यहाँ पर काफ़ी सारे आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं और सरकार का फोकस यहाँ पर यह है कि लड़की की उम्र जो है 18 से बढ़ाकर लड़की की उम्र भी 21 कर देनी चाहिए। ठीक है, ताकि यहाँ पर उसका जैसे शादी जल्दी हो जाती है तो अभी प्रेगनेंसी जल्दी आ जाती है, तो इससे काफ़ी प्रॉब्लम्स उनको फेस करनी पड़ती है, उनकी हेल्थ को प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। जो बच्चा जन्म लेता है वो भी यहाँ पर हेल्दी बच्चा नहीं होता है, तो यहाँ पर इसको बढ़ा देना चाहिए, इस उम्र को इंक्रीज़ कर देना चाहिए। इक्कीस में शादी होगी तो आराम से यहाँ पर जब उसके बाद में यहाँ पर जब बच्चा एक जन्म लेगा तो वो एक हेल्दी बच्चा होगा, ऐसा यहाँ पर रिपोर्ट्स का कहना है।
जो महिला है उसका न्यूट्रिशन भी काफ़ी अच्छा रहेगा। लेकिन उसके साथ साथ यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि भाई चाइल्ड मैरिज जो बाल विवाह हो रहा है ना, उसके पीछे ये तीन मेजर फैक्टर हैं। सबसे पहला फैक्टर है वेल्थ। अब भाई जिसके पास में पैसा है, जो अमीर है, वो थोड़ा सा रुक जाता है, थोड़ा रुक कर यहाँ पर अपनी लड़की की शादी कर लेता है। वो चीज़ यहाँ पे ये बोलते हैं कि भाई थोड़ा अमीर, उसके पास में थोड़ा ज़्यादा पैसा है, वो रुक गया थोड़े समय के लिए कि भैया चलो ठीक है हम शादी रुक के कर देंगे, लड़की को पढ़ा लेते हैं। थोड़ा बहुत रोका, उसके बाद में यहाँ पर थोड़े टाइम पर रोकने के बाद में क्या होगा, वो शादी करेंगे। लेकिन शादी करने के बाद में जब दहेज देंगे ना, तो अगेन यहाँ पर जो दहेज है वो यहाँ पर थोड़ा कम ही देना चाहेगा हर कोई, है ना। तो वो चीज़ यहाँ पे नज़र आती है। मतलब कहने का मतलब है कि वेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। जिसके पास है पैसा वो थोड़े समय के लिए रुक जाएगा, थोड़े समय रुक कर यहाँ पे लड़की की शादी कर सकता है। लेकिन इसी को आप यहाँ पे पॉवर्टी से कंपेयर करो। अब जो इंसान गरीब है, वो जो गरीब है ना, वो ये सोचता है यार मैं अपनी लड़की की जल्दी शादी कर दूँ, क्यों नहीं पता भाई आने वाले समय पर दहेज की मांग कैसे होगी, आने वाले समय पर लगातार दहेज बढ़ता जा रहा है, हो सकता है आने वाले समय पर थोड़ा ज़्यादा ही देना पड़ जाए, है ना। तो वो वो चीज़ यहाँ पे नज़र आती है, जिसके चक्कर में जो बाल विवाह है वो यहाँ पर इंक्रीज हो रहा है। पॉवर्टी एक बहुत बड़ा सेक्शन नज़र आता है। फिर दूसरा राइटर ने समझाया एजुकेशन। काफ़ी सारे लोग अपनी लड़कियों को पढ़ा लेते हैं, एजुकेट कर लेते हैं, उनकी नौकरी लग जाती हैं। तो जब नौकरी लग जाती हैं तो लड़की ने अपने घर में हाथ बढ़ा रही होती है, घर घर में सपोर्ट कर रही होती है। और उस लड़की का जो जहाँ पे विवाह होगा, जो शादी होगी, उसको आप टाइम भी देते हो अच्छा खासा। प्लस जब शादी होती है, एजुकेशन उसकी एक प्रॉपर एजुकेशन मिल चुकी है, पढ़ी लिखी लड़की है, कहीं पर जॉब कर रही है, अब जब शादी होती है ना तो इतनी ज़्यादा मांग भी नहीं होती है, क्योंकि उसके पास में एबिलिटी है काम करने की, है ना, उसके पास में स्किल्स हैं और ऑलरेडी यहाँ पर वो कमा रही है पैसा। और आज के समय पर बोला राइटर बोलते हैं कि जो पढ़े लिखे लोग हैं, खासकर जो खासकर अगर हम बात करें लड़कों में, जो कोई प्रोफेशनल वर्क में काम कर रहा है या कहीं पर काम कर रहा है, तो वो भी यहाँ पर ऐसी शादी कर रहा है, ऐसी लड़की से शादी कर रहा है जो कि ऑलरेडी जॉब में हो, काम वगैरह कर रही हो, ठीक है। और उसमें यहाँ पर कहीं ना कहीं एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होने की वजह से ना, क्योंकि वो भी पढ़ा है वो भी पढ़ी लिखी है, तो एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग होने की वजह से जो दहेज़ वगैरह है वो काफ़ी कम देना पड़ता है। तो इसमें यहाँ पर क्या होगा कि अगर लड़की पढ़ रही है तो शादी के लिए वेट भी किया जा सकता है और वेट हो रहा है। लेकिन अगर लड़की के पास में एजुकेशन कम है तो कहीं ना कहीं चाइल्ड मैरिज का रेट भी ज़्यादा दर देखने को मिलेगा। जहाँ जहाँ पर एजुकेशन कम है, जैसे गाँव में बाल विवाह थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलता है, वहाँ पे बच्चियों को पढ़ाया भी कम जाता है। तो वो चीज़ यहाँ पे राइटर ने समझाई है। ये दो तीन बड़े बड़े फैक्टर्स है जिसकी चक्कर में जो चाइल्ड मैरिज है वो यहाँ पर इंक्रीज़ हुआ है। तो एजुकेटेड वुमेन जो है ना, वो यहाँ पर थोड़ा सा लेट मैरी कर सकती हैं, थोड़ा उनकी लेट शादी हो सकती है, वो यहाँ पर बताया, क्योंकि ऐसे काफ़ी सारे केस निकल कर आए हैं जहाँ पर हमने देखा है कि जो एजुकेटेड वुमेन जो है उनको थोड़ा सा उनकी जो शादी हुई है थोड़ी समय बाद शादी हुई है, ठीक है, अब हुआ कि यहाँ पर ये ये पूरा आर्टिकल क्यों लिखा गया था? ये आर्टिकल इसलिए लिखा गया था क्योंकि पिछले कुछ दिनों में जो असम की सरकार है वहाँ पर बवाल मचा हुआ असम में। असम की सरकार ने लगभग 2000 जो आदमी हैं उनको अरेस्ट करवाया। रीज़न क्या था? क्योंकि कहीं ना कहीं यहाँ पर चाइल्ड मैरिज में उनका एक बहुत बड़ा रोल था, या तो बाल विवाह किया है या फिर बाल बाल विवाह करवाया है। अब यहाँ पे असम की सरकार ने जितने भी लोगों को अरेस्ट किया है ना, पिछले सात सालों के सारे चिट्टे खोल दिए हैं। इन्होंने बोला है पिछले सात सालों में बाल विवाह से जो भी मुल्ला, काजी, पुजारी, जो भी यहाँ पर जिन्होंने यहाँ पर बाल विवाह करवाया है, जो भी इन चीज़ों से लिंक है, उन सबको यहाँ पर अरेस्ट किया गया। इस चक्कर में यहाँ पर असम में रिसेंटली काफ़ी बवाल मचा था, फरवरी की बात है, हमने डिस्कस भी किया था। ठीक है, लोगों को अरेस्ट किया गया क्यों? क्योंकि यहाँ पर दो एक्ट है हमारे पास में, एक है POCSO, protection of children from sexual offences act, और दूसरा है PCMA, that is prohibition of child marriage act. तो दोनों का यहाँ पर इस्तेमाल करके जो बाल विवाह के केसेस थे यहाँ पर उनको रोकने का काम किया गया है। जैसे पोक्सो जो है ना, ये क्या करता है, जो बच्चे हैं उनको सेक्सुअल ऑफेंस से बचाने का काम करता है और खासकर चौदह साल से कम उम्र के बच्चों को बचाने का काम करता है। लेकिन जो चाइल्ड मैरिज को लेकर एक्ट है, जो prohibition of child marriage act है दो हज़ार छः का, ये चौदह से अट्ठारह साल के बच्चों के लिए काम करता है। चौदह से अट्ठारह साल के बच्चों के लिए, अगर चौदह से अट्ठारह साल के बच्चों की शादी की जा रही है तो कहीं ना कहीं यहाँ पर चौदह से अठारह साल के अंदर शादी हो रही है किसी बच्चे की, तो वो बाल विवाह है और कहीं ना कहीं इस एक्ट का यूज़ करके उस व्यक्ति को पनिश किया जा सकता है। और चौदह से कम उम्र है तो यहाँ पर पोक्सो के तहत वाले केस देखे जाएंगे। ठीक है, यानी कि बाल विवाह को रोकने के लिए जो एक्ट है पोक्सो और पीसीएमए, ये बेसिकली यहाँ पर लेकर आए गए हैं। ठीक है, अब इंडिया के अंदर चाइल्ड मैरिज का ऑलरेडी स्टेटस क्या है, हम इसको डिस्कस कर लेते हैं। देखो, भारत में जो चाइल्ड मैरिज है वो पहले के मुकाबले काफ़ी कम हो चुकी है। एक समय था दो हज़ार पाँच छः का जब इंडिया में 47.4 परसेंट के आसपास बाल विवाह हुआ करते थे, जो कि 2015-16 में कम हो चुके हैं। कम होकर लगभग 26.8 परसेंट के आसपास ये क्राइटेरिया पहुंच चुका है। पिछले पाँच सालों में बहुत तेज़ी से बाल विवाह कम हुआ है। जैसे बोला गया कि अभी 2020-21 में बाल विवाह 23.3 परसेंट के आसपास पहुंच चुका है, जो कि एक समय पर 40-50 परसेंट जा, जाता था। तो कम तो हुआ है डेफिनेटली, ये यहाँ पर बोला गया। तो आठ राज्य ऐसे आपको देखने को मिलेंगे जहाँ पर अभी भी सबसे ज़्यादा बाल विवाह है। तो आठ राज्य कौन कौन से हैं? जैसे वेस्ट बंगाल हो गया, बिहार, त्रिपुरा, ये बाल विवाह के मामले में टॉप करते हैं। यहाँ पर बोला गया कि जितनी महिलाएं आज के समय में बीस से चौबीस साल में है ना, चालीस परसेंट के आसपास जो महिलाएं हैं इस पर्टिकुलर इस पर्टिकुलर एज में आने वाली, उनका कहीं ना कहीं बाल विवाह हुआ है, उनकी शादी जो है अट्ठारह से कम उम्र में करवा दी गई थी। अब कुछ राज्य ऐसे जहाँ पर बाल विवाह बहुत बड़े लेवल पर हुआ करता था, बट हुआ क्या है पिछले कुछ समय पर वहाँ पे बाल विवाह कम हो चुका है। जैसे हमने देखा मध्य प्रदेश के अंदर में, मध्य प्रदेश के अंदर में 2020-21 में और 2015-16 में बहुत बड़ा डिफरेंस है। 2015-16 में 32 परसेंट के आसपास बाल विवाह हुआ करता था, बट 2020-21 में ये 23 परसेंट पहुँच चुका है।
और राजस्थान में भी ऐसे ही है, राजस्थान में एक समय पर पैंतीस परसेंट के आसपास बाल विवाह देखने को मिला करता था, जो कि कम होकर यहाँ पर पच्चीस परसेंट देखने को मिल रहा है। ऐसे हरियाणा में दो कुछ स्टेट्स हैं जहाँ पर बाल विवाह काफ़ी तेज़ी से कम हुआ है। अब दुनिया भर में क्या सिनेरियो है इसका थोड़ा ये डिस्कस कर लेते हैं। देखो हमारे पास में यूनिसेफ का डेटा है, उसके अकॉर्डिंग बात करें जो हर साल की बात करते हैं तो हर साल लगभग बारह मिलियन के आसपास जो बच्चियां हैं उनका यहाँ पर शादी करवा दी जाती है। तो चाइल्ड मैरिज में आप देख पाओगे दुनिया भर में हर साल बारह मिलियन के आसपास यहाँ पर शादियाँ हो रही हैं। तो ये पूरा स्टेटस है जिसका आप, आप कहीं पे भी यूज़ कर सकते हो, अपने एथिक्स में, एसे में, कहीं पर भी यूज़ कर सकते हो एक प्रॉपर डेटा के साथ में। अब फटाफट हम लोग अपने प्रीलिम्स वाले सवाल को देखते हैं। सवाल ये था कि जो वाटरफॉल विक्टोरिया है ये कौन सी नदी से संबंधित है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर डी जाम्बेसी, क्योंकि जो वाटरफॉल विक्टोरिया है ये रिवर जाम्बेसी से संबंधित है और ये रिवर जाम्बेसी कहाँ पर है, साउथ अफ्रीका में स्थित है। साउथ अफ्रीका नहीं, खासकर अफ्रीका वाले जो हमारा कॉन्टिनेंट है वहाँ पर ये देखने को मिलता है। नाउ इसी के साथ में करते हैं लेक्चर को समाप्त और मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।